Yes, very welcome to all of you. This is Vijay Sarda मालिक। मालिक आप सभी जानते हैं जिन्होंने लेक्चर लिए हुए हैं कि भैया मार्च के सेकंड वीक के अंदर में हमारे Amendment लेक्चर आते हैं, तो आज मैं प्रेजेंट हो चुका हूं आपके सामने CA final, CMA final amendment lecture को देखते हुए। मालिक आपके इंटर के लेक्चर में ऑलरेडी Amendment डाल दिए हैं, अब ये फाइनल के Amendment लेक्चर क्योंकि बच्चे अब फ्री होते हैं और अब Amendment को वेरीफाई करना चाहते हैं, तो ये Amendment लेक्चर में आ चुका हूं। इस Amendment लेक्चर को चालू करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये जो Amendment नोट्स है ये करीब 80 पेजेस की है, 80 पेजेस स्पेसिफिकली Amendment नोट्स है। और इस Amendment नोट्स की खासियत ये है कि इसके साथ इसके प्रॉब्लम्स भी दिए हैं, मतलब जहां जहां पे मुझे you know इसके क्वेश्चंस मिले वहां वहां पे मैंने इसके क्वेश्चंस भी आपको साथ साथ में अपडेट करके दिए हैं। तो बस ये एक Amendment बुक ही आपके लिए काफी हो जाएगी जिसमें Amendment बेस्ड क्वेश्चन भी कवर किए हुए हैं। अब अब सवाल उठता है कि ये Amendment नोट्स मिलेंगे कहां से, कहीं और नहीं है जाना, we learn classes dot com के फ्री रिसोर्सेज पे आपको जाना है, we learn classes dot com पे फ्री रिसोर्सेज पे आपको जाना है, फ्री रिसोर्सेज पे जाके आपको ये अवेलेबल है। अगर आप फाइनल के स्टूडेंट है तो वहां पे एक और फ्री रिसोर्स आपको मिलेगा जो बिल्कुल ले लेना, CA final CMA final के चार्ट्स अवेलेबल है वहां पे, पूरे के पूरे 80 पेजेस के अंदर में आपका डीटी एंड इंटरनेशनल टैक्स खत्म हो जाएगा। तो ये फ्री चार्ट्स लेना बिल्कुल मत भूलना पीडीएफ के अंदर में। तो खैर इस Amendment लेक्चर को चालू करने से पहले आपको कुछ चीजें फटाफट बता देता हूं ताकि फिर Amendment लेक्चर आप बड़े आसानी से देख पाओ। ये जो Amendment लेक्चर है ये CA final as well as CMA final के लिए है, right, for the purpose of May 22 as well as November 22, June 22 as well as December 22। ये जो Amendment है इसके अंदर में दोनों Amendment मैंने कवर कर रखे हैं, एक Direct Taxes के Amendment कवर कर रखे हैं, दूसरे इंटरनेशनल टैक्सेस के भी Amendment इसके अंदर में कवर कर रखे हैं। यस, तो Direct Taxes के amendment as well as international tax के Amendment मैंने दोनों कवर कर रखे हैं। जब मैं ये Amendment नोट्स बना रहा था तो मैंने ऑलरेडी मॉड्यूल के अंदर में भी जो Amendment कवर्ड है और वहां के भी जो प्रॉब्लम है वो मैंने इंक्लूड कर लिए हैं, तो आपको वापस से वो चीज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यस, यहां पे साथ साथ में जितने रूल्स आपको एप्लीकेबल है, मतलब सिर्फ एक्ट के Amendment नहीं, रूल्स के जो Amendment है वो भी मैंने इनकॉर्पोरेट कर लिए हैं, तो आपको वो अलग से देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यस मालिक, तो बस आपको Amendment के लिए वेट नहीं करना और ये Amendment आ चुके हैं। लगभग 19 चैप्टर्स के अंदर में Amendment है, 19 चैप्टर्स के अंदर में Amendment है। हर Amendment को पढ़ाते वक्त मैं आपको क्लियर कट कर दूंगा कि भैया ये इंपॉर्टेंट है, नॉन इंपॉर्टेंट कैटेगरी में, दोनों में से कौन सी कैटेगरी के अंदर में है वो आप देख लेंगे। यस, साथ साथ में चलिए कुछ बातें आपके साथ शेयर कर दूं। ये amendment lecture for May 22, November 22, June 22, December 22 के लिए आप लोगों के लिए जो फाइनेंस एक्ट एप्लीकेबल है या फाइनेंस एक्ट 2021 एप्लीकेबल है। तो जी हाँ, फाइनेंस एक्ट 2022 आप लोगों के लिए एप्लीकेबल नहीं है, आप लोगों के लिए फाइनेंस एक्ट 2021 एप्लीकेबल है, right, for the purpose of November as well as December 22 also. All those who have opted for regular batch May 22, November 22, June 22, December 22 of CA final, CMA final, उनके लिए ये रेलेवेंट होगा। मैं आपको बता दूं, वैसे तो मैक्सिमम ऑफ द अमेंडमेंट्स हमने ऑलरेडी कवर कर लिए थे, लेकिन कई जगह पे बैच में मैंने बोला था कि भैया इससे रिलेटेड रूल्स आने बाकी है या इससे रिलेटेड और Amendment है जो आपको देखने पड़ेंगे, तो आप ये देखिएगा। हालांकि अगर आपने मेरा सुपर 35 लिया होगा फाइनल का तो उसमें ये ऑलरेडी अमेंडमेंट्स कवर्ड हो चुके हैं। आप सिर्फ अपने यू नो रिकॉलिंग के लिए देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, अदरवाइज आपको जरूरत नहीं है। मैंने फास्ट ट्रैक के अंदर में ऑलरेडी पूरे के पूरे अमेंडमेंट्स कवर कर लिए हैं। तो जो रेगुलर बैच वाले बच्चे हैं ये Amendment सिर्फ उन्हीं के लिए है, बाकी किसी के लिए ये अमेंडमेंट्स नहीं है। या आप इनफैक्ट मेरे स्टूडेंट नहीं है पर आप Amendment देखना चाहते हैं तो आप ये Amendment देख सकते हैं। अच्छा जी सर, तो यहाँ पे एक्ट के अंदर में जो Amendment है प्लस रूल्स के अंदर में जो Amendment है अलॉन्ग विद प्रॉब्लम्स मैंने ये कवर किए हुए हैं, तो आप ये अलॉन्ग विद प्रॉब्लम्स देखने में आपको मजा आएगा। क्या इस अमेंडमेंट्स को पढ़ने का कोई सीक्वेंस होगा? आई I mean mean, जिस सीक्वेंस के अंदर में हमने रखा है क्या उसी सीक्वेंस में हम पढ़ेंगे? ऐसा नहीं है। मुझे मेरे इंपॉर्टेंस लेवल के हिसाब से जिस तरीके से मैं इसको you know pile up करूंगा आप उस तरीके से इसको लेते जाएंगे। इसके साथ साथ कुछ फ्री रिसोर्सेज है जो मैंने आपके लिए स्पेसिफिकली फाइनल वालों के लिए किया है, वो ये है। For the purpose of May 22 and November 22 आपके लिए एक और चीज आ रही है, दैट इज चार्ट रिविजन. जी हाँ, ये जो चार्ट्स है CA Final के, ये चार्ट रिविजन भी आप लोगों के लिए ऑलरेडी आ रहा है। मार्च के अंदर में थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले मैक्सिमम टॉपिक के चार्ट रिवीजन इसके अंदर में अपडेट हो जाएंगे। आपको बस मेरे यूट्यूब चैनल CA Vijay sarda के साथ एसोसिएट रहना है, ये हो जाएगा। Amendment लेक्चर हमने ऑलरेडी डाल दिया है। इसके अलावा क्वेश्चनेयर डिस्कशन भी मैंने डाल दिया है, क्वेश्चनेयर डिस्कशन भी मैंने डाल रहा हूं। मैं ऑलमोस्ट नौ टॉपिक के क्वेश्चनर डिस्कशन में ऑलरेडी अपडेट कर चुका हूं, तो आपको नहीं पता तो प्लीज जाकर के देखिएगा। प्लेलिस्ट बनाई हुई है पूरी की पूरी, तो क्वेश्चनर डिस्कशन भी आप लोग के लिए आ रहा है। And the last commitment amendment भी अब मेरे साथ में चल रहा है, राइट। हाल फिलहाल में चार्ट रिवीजन जो है ये मैं अब चालू करूंगा और क्वेश्चनर डिस्कशन मैंने ऑलरेडी चालू कर दिया है, तो ये आप देखना चालू कर दीजिएगा। अब आप पूछेंगे कि सर ये जो Amendment है ये Amendment कितने वीडियोस के अंदर में आएगा, मतलब कितने पार्ट्स के अंदर में आएगा। मैं आपको बता दूं ये जो Amendment वीडियो है ये मैक्सिमम दो या तीन पार्ट के अंदर में आएगा, ये मैक्सिमम दो या तीन पार्ट के अंदर में आएगा और ये आपको देखने मैंडेटरी है। यस, ये आपको देखने मालिक मैंडेटरी है और साथ साथ में अपने दोस्तों के साथ भी इसे क्या कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Yes, so let us start amendment. अगर आप देखो तो इन टॉपिक्स के अंदर में Amendment है, जिसके अंदर में मैं अगर इंपॉर्टेंस की बात करूं तो ऑलमोस्ट हर टॉपिक के अंदर ही Amendment यहां पे आपको देखने को मिल जाएगा, राइट। इसके अलावा अगर आप देखो तो मैं आपका एबीसी एनालिसिस भी लेकर के आऊंगा कि कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं है। तो एबीसी एनालिसिस आता है तो एबीसी एनालिसिस के लिए वेट कीजिएगा। ऑलमोस्ट शायद कल तक के एबीसी एनालिसिस भी आ जाए तो एबीसी एनालिसिस के लिए भी वेट कीजिएगा और उस हिसाब से आप अपने प्रिपरेशन को कीजिएगा, राइट। तो चलिए शुरुआत करते हैं अमेंडमेंट्स की। आइए सबसे पहले चलते हैं पहले Amendment के ऊपर, बेसिक्स ऑफ टैक्स कैलकुलेशंस के ऊपर। मेरी बात ध्यान से सुनिए, स्लैब रेट के अंदर में कोई चेंज नहीं आया है, तो स्लैब रेट बिल्कुल जैसे थे आपके वैसे ही है, राइट। आपके जो ऑप्शनल टैक्स स्कीम आए हैं 115 BAA, 115 BAB, 115 BAC, इसके अंदर में भी आपको कोई Amendment नहीं है।
Special rate of tax के अंदर में कोई Amendment नहीं है। Amendment पूरे बेसिक चैप्टर टैक्स कैलकुलेशन के अंदर में सिर्फ एक जगह हुआ है, वो है डोमेस्टिक कंपनीज के लिए। अगर आपको याद हो तो लास्ट टाइम तक के प्रोविजन था डोमेस्टिक कंपनी का टर्नओवर अगर 400 करोड़ के ऊपर नहीं जा रहा in the year 1819, in the year 1819, तो उस डोमेस्टिक कंपनी का tax rate in the current previous year कितना होता था बेटा 25%, और अदर डोमेस्टिक कंपनी का टैक्स रेट कितना होता था बेटा 30%। बस यही Amendment आया है। वो जो 1819 ईयर है उस 1819 ईयर के जगह 1920 वर्ड चेंज कर दिया गया है, मतलब प्रोविजन सेम रखी गई है, बस जो 1819 ईयर था उसको 1920 कर दिया गया है। So in case of a domestic company, वापस से एक बार बता दूं, वापस से एक बार बता दूं आपको, we learn classes dot com के फ्री रिसोर्सेज में आपको ये Amendment नोट्स मिल जाएंगे। इनफैक्ट मेरे Telegram channel पे भी मिल जाएंगे, लिंक इस वीडियो के नीचे है तो वो देखना मत भूलना, right. So in case of domestic company, if turnover or gross receipt in the previous year 1920, 1920 is the amendment, right, is less than 400 crore, the tax rate on that domestic company would be 25%. Other companies the tax rate would be 30%. Yes, in both the cases MAT rate will be 15% of book profit, और यही कंपनी अगर IFSC में सिचुएटेड होगी तो 9% का बुक प्रॉफिट आपको लेना होगा एज मैट। यस और नो? तो ये एक छोटा सा Amendment था, not so important amendment, not so important amendment. बस आपको किस तरीके से प्रॉब्लम दिए जाते हैं, अगर आपने लास्ट पेपर्स भी देखे होंगे तो लास्ट पेपर्स के अंदर में भी आपको क्या किया जाता था, कंपनी बताई जाती थी और इसका टर्नओवर दिया जाता था फॉर दैट पर्टिकुलर ईयर। तो बस अब वहां पे 1819 की जगह 1920 आ जाएगा। सो अगर turnover in 1920 is less than 400 crore current previous year, that is आप लोगों के लिए, यस एवरीबॉडी, आप लोगों के लिए प्रीवियस ईयर क्या रहेगा 21-22, आप लोगों के लिए असेसमेंट ईयर क्या रहेगा 22-23। यस, तो आप लोगों के प्रीवियस ईयर का जो इनकम है इसके ऊपर जो टैक्स रेट लगेगा वो 25% लगेगा अगर टर्नओवर 400 करोड़ के नीचे है तो। सो ये तो खैर एक बहुत छोटा सा बेसिक सा Amendment था, not so important category amendment. एक और Amendment पे आते हैं, नेक्स्ट चैप्टर के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट चैप्टर है एग्जम्पशन, नेक्स्ट चैप्टर है एग्जम्पशन, राइट। एग्जम्पशन, बच्चे इस टॉपिक को बहुत ज्यादा सीरियसली नहीं लेते, कई बच्चे तो ये एग्जम्पशन का टॉपिक पढ़ते भी नहीं है, पर हाँ इनमें तीन Amendment आए हैं, एग्जम्पशन के अंदर में तीन Amendment आए हैं और इसके साथ साथ कुछ Amendment है जो एग्जम्पशन प्लस कैपिटल गेन से रिलेटेड है, वो मैं कैपिटल गेन में कवर करूंगा। हाल फिलहाल में मैं तीन तीन Amendment पढ़ने जा रहा हूं जो एग्जम्पशन टॉपिक से रिलेटेड है। पहला Amendment है ISPRL से रिलेटेड, सेक्शन 1048C अमेंड किया गया है। सेक्शन 1048C एकदम नया Amendment आया है। क्या Amendment है जरा ध्यान से समझते हैं एग्जम्पशन टॉपिक के अंदर में।
2017 के अंदर में अरुण जेटली सर ने फॉरेन कंपनी, फॉरेन कंपनी जो क्रूड ऑयल सेल कर रही है इंडिया के अंदर में, फॉरेन कंपनी जो क्रूड ऑयल सेल कर रही है इंडिया के अंदर में, इनका इनकम एग्जम्प्ट किया था अंडर सेक्शन 1048। अगर आपने 1048 की सीरीज देखी होगी तो फॉरेन कंपनी जो इंडिया में क्रूड ऑयल सेल कर रही है रिजर्व से, उनकी इनकम क्या थी, एग्जम्प्ट थी। फिर अगर आपको याद होगा तो ये जो इनकम थी, आपको मैंने पूरी हिस्ट्री भी बताई थी कि अरुण जेटली सर ने कुछ सालों के लिए इनकी इनकम एग्जम्प्ट करी थी और ये रिजर्व, ये रिजर्व कुछ सालों बाद इंडियन गवर्नमेंट को ट्रांसफर होने वाला था, याद है आपको? सो ये जो रिजर्व था फॉरेन कंपनीज को बोला गया था, जो सऊदी अरेबियंस की कंपनी थी या जो ऑयल कंपनीज थी, फॉरेन कंपनीज, इनको बोला गया था आप इंडिया में आओ, इंडिया में अपना पेट्रोलियम क्रूड ऑयल रिजर्व्स बनाओ और इस रिजर्व से जो भी आप सेल कर रहे हो फॉरेन करेंसी में आपकी इनकम एग्जम्प्ट होगी। ऐसा सेक्शन था 1048 ए एंड बी। अब कुछ सालों का ये अग्रीमेंट था, फॉरेन कंपनीज का ये अग्रीमेंट टेंटेटिवली 2017 में खत्म हुआ और 2017 में ये जो रिजर्व्स थे ये इंडियन गवर्नमेंट को ट्रांसफर हो गए। जब इंडियन गवर्नमेंट को ट्रांसफर हुए, जब ये इंडियन गवर्नमेंट को ट्रांसफर हुए तो यहां पे ऑयल इंडस्ट्री डेवलपमेंट बोर्ड बनाया गया, which is under the ministry of petroleum. Ministry of petroleum के अंदर में, मतलब 2017 तक के फॉरेन कंपनीज जो सेल कर रही थी क्रूड ऑयल, इनका इनकम जो था ये ऑलरेडी क्या था बेटा, एग्जम्प्ट था। ठीक है, 2017 में ये जो क्रूड ऑयल था ये किसी रिजर्व्स में रहता था, ये रिजर्व जो था ये इंडियन गवर्नमेंट को ट्रांसफर कर दिया गया था। इंडियन गवर्नमेंट मतलब ministry of petroleum. Ministry of petroleum के अंदर में ऑयल डेवलपमेंट बोर्ड है। इस ऑयल डेवलपमेंट बोर्ड ने एक कंपनी बनाई है ISPRL। इसका शॉर्ट फॉर्म यूज किया जाता है ISPRL। ISPRL stands for Indian Strategic Petroleum Reserves Limited. Andhra Pradesh, Visakhapatnam, कई जगह पे ये रिजर्व्स बनाए गए हैं। ये रिजर्व्स का ऑब्जेक्टिव ये होता है कि इंडिया में कभी भी पेट्रोल, क्रूड ऑयल्स की कमी ना हो, तो यहां पे ये रिजर्व्स बनाए गए हैं। अब पॉइंट समझिए, फॉरेन कंपनीज की इनकम तो ऑलरेडी एग्जम्प्ट थी अंडर सेक्शन 1048A एंड बी, इनकी इनकम ऑलरेडी एग्जम्प्ट थी। अब ये ISPRL के पास पूरी जिम्मेदारी आ गई। अब ISPRL को क्रूड ऑयल सेल करके, क्रूड ऑयल सेल करके जो इनकम आती थी, इस इनकम के ऊपर टैक्स लग रहा था, क्योंकि जो एग्जम्पशन अवेलेबल था वो टिल दैट टाइम सिर्फ फॉरेन कंपनीज के लिए था और ये गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन होने के बावजूद भी इसके ऊपर टैक्स लग रहा था।
1048 सी लाया गया और कहा गया आईएसपीआरएल की जो इनकम आ रही है क्रूड ऑयल सेल करके, आईएसपीआरएल की जो इनकम आ रही है क्रूड ऑयल सेल करके, ये इनकम को हम क्या कर देंगे, एग्जम्प्ट कर देंगे। ये इनकम को हम क्या कर देंगे, एग्जम्प्ट कर देंगे। सो आईएसपीआरएल की जो इनकम है, आईएसपीआरएल की जो इनकम है, ये income from sale of crude oil जो आती है, ये इनकम क्या है बेटा, एग्जम्प्ट है। एग्जम्पशन के लिए बस एक कंडीशन डाली है, क्रूड ऑयल सेल करने के बाद इन्हें इस रिजर्व को रिफिल करना है विद इन 3 इयर्स। बस क्रूड ऑयल सेल करने के बाद, मतलब इस रिजर्व से ऑयल सेल हुआ, ये रिजर्व से जब ऑयल सेल हुआ, इनकम आई, इनकम एग्जम्प्ट, बस एक ही कंडीशन है, इसको क्या करना है, रिफिल कर देना है, इस रिजर्व को रिफिल कर देना है विद इन 3 इयर्स। यस, तो बस यही बात 1048 सी के अंदर में कही गई है कि अगर आईएसपीआरएल को कोई इनकम आ रही है, ये इनकम एग्जम्प्ट होगी, प्रोवाइडेड 3 साल के अंदर में जो ऑयल आपने सेल किया है उसको क्या करना है, रिफिल कर देना है। Any income accruing और arising to Indian Strategic Petroleum Reserve being wholly owned subsidiary of being wholly owned subsidiary of Oil Industrial Development Board for replenishment of crude oil stored in the storage facility of in pursuance to the direction of central government would be exempt. However, exemption would not be available if crude oil is not replenished in the storage within 3 years. ये exemption नहीं मिलेगा अगर आपने इसे रिफिल नहीं किया within 3 years, अगर आपने रिफिल नहीं किया within 3 years. अगर मैं देखना चाहूं क्या ये इंपॉर्टेंस रखता है, आंसर इज नो, मुझे नहीं लगता ये इतना इंपॉर्टेंट है, पर हाँ you know दिया है तो हो सकता है आए। याद रखिएगा फॉरेन कंपनी की इनकम क्रूड ऑयल सेल करके जो इंडिया में आती थी ये ऑलरेडी एग्जाम थी, राइट। इस बार जो एग्जम्पशन दिया गया है वो आईएसपीआरएल को दिया गया है, Indian Strategic Petroleum Reserves Limited को जो क्रूड ऑयल सेल करके आएगी इनकम वो एग्जम्प्ट है, प्रोवाइडेड ये 3 साल में उसे क्या कर ले, रिफिल कर ले। That's it, not so important amendment. Amendment 2 और Amendment 3 ये कनेक्टेड टॉपिक है। पहले इसके पीछे का बेस समझ लीजिए, क्योंकि आपको एनआर टैक्सेशन में भी ये बेस काम में आएगा, एनआर टैक्सेशन में भी ये बेस काम में आएगा। हाल फिलहाल में जो एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट है, दैट इज एनडीए गवर्नमेंट, इनका बहुत बड़ा फोकस इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट के ऊपर है। इस इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट के लिए इन्होंने कई कदम उठाए, जिसमें से एक था अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी को इंडिया में लेकर के आना, ताकि वो इन्वेस्टमेंट कर सके कहां पे, बिजनेस ट्रस्ट के अंदर में या इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज के अंदर में, राइट। इसी के अलावा सॉवरेन वेल्थ फंड्स को इंडिया में लेके आना, ताकि वो इंडिया में इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट में पैसा लगा सके। पेंशन फंड्स को रूट करना इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट्स के लिए। ठीक इसी तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए बहुत सारा पैसा सरकार के पास आ रहा था। अब सरकार ने क्या किया, एक बैंक बना दी खुद की, यानी सरकार ने एक नेशनल बैंक बनाई फॉर इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट। इस बैंक का ओवरऑल ऑब्जेक्टिव ये रहेगा कि देश के अंदर में जो इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट हो रहा है इसको फाइनेंस करना और इससे इनकम जनरेट करना। मतलब सरकार द्वारा बनाई गई एक बैंक, सरकार द्वारा बनाई गई एक बैंक, क्या आपको पता है National Bank for Infrastructural Development setup किया गया 28 मार्च 2021 को। 28 मार्च, 28 मार्च 2021 government has set up a bank called as National Bank for Infrastructural Development. They will, they will invest in the various infrastructure project and income will be generated out of that projects. Such income will be exempt under section 1048D. Such income will be exempt under section 1048D. So let us check any income, any income accruing or arising to the institution established for financing the infrastructure and development. An institution which is established for financing the infrastructure and development set up under an act of the parliament. Whether this act is already set? Yes. National Bank for Infrastructural Development 28 March 2021 को ऑलरेडी डेवलप हो चुका है। तो इसको जितनी इनकम आ रही होगी, इस बैंक को जितनी इनकम जनरेट हो रही होगी, ये एग्जाम्प्ट है। Notified by central government for 10 consecutive years beginning from the assessment year in which such institution is set up. जिस साल वो सेटअप हुई है वहां से लेके 10 साल तक के क्या होगा बेटा, इनका इनकम एग्जाम्प्ट रहेगा। So National Bank for Infrastructural Development का जो इनकम है, ये इनकम क्या रहेगा, एग्जाम्प्ट रहेगा। Exam point of view again not so important amendment, but yes third amendment मुझे लगता है, मुझे लगता है ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो, मैं चल रहा हूं थर्ड Amendment के ऊपर, 1048E, income of DFIs, DFIs developmental financial financing institution, developmental financing institution. DFIs क्या होता है? अगेन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए डीएफआई सेटअप किए जाते हैं। कुछ एग्जांपल समझिए पहले डीएफआईज के। आरबीआई डीएफआईज को अप्रूव देती है, मतलब कुछ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को अप्रूवल देती है ताकि ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन अगेन इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या कर सके, इन्वेस्ट कर सके। गवर्नमेंट ने अपनी एक बैंक बना ली, दैट्स ओके, पर गवर्नमेंट बैंक के अलावा भी कई ऑलरेडी डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है जो भारी पैसा लगाते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर में। इंफ्रास्ट्रक्चर को इंडिया में बूस्ट करने के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर को इंडिया में बूस्ट करने के लिए इन्होंने क्या किया, डीएफआईज के इनकम को एग्जम्प्ट कर दिया। अगर आप डीएफआई है which is licensed by RBI, अगर आप डीएफआई है which is licensed by RBI, तो डीएफआईज को जो इनकम हो रही है ये इनकम क्या हो जाएगी, एग्जम्प्ट हो जाएगी। अब डीएफआईज कौन कौन से हैं, डीएफआईज कौन कौन से हैं, डेवलपमेंटल फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशन कौन कौन से हैं। DFIs can be classified in four categories of institution. ये पर्टिकुलर पार्ट आपको मॉड्यूल के अंदर में भी नहीं मिलेगा, ये मैंने सर्च करके इस पे research करके आपके पास लेके आया।
कुछ नेशनल डेवलपमेंट बैंक्स होते हैं like IDBI, SIDBI, ICICI, FCI, RB, IRBI, IDFC, ये इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट्स के अंदर में इन्वेस्ट करते हैं। These are licensed by RBI. कुछ सेक्टर स्पेसिफिक भी होते हैं, EXIM bank, NABARD, HDFC, NHB. Investment institutions भी होते हैं like LIC, general insurance company, unit trust of India, या स्टेट लेवल इंस्टीट्यूशंस भी होते हैं। इन सबको डीएफआई क्लासीफाई किया जाता है। आपको खैर इतना सब नाम याद रखने की जरूरत नहीं। अगर आरबीआई द्वारा डीएफआई बोल करके लाइसेंस है, इन डीएफआई को कोई इनकम हो रही होगी, ये इनकम एग्जाम्प्ट है, खत्म काम। Any income, any income accruing or arising to a developmental financing institution which are licensed by RBI and notified by central government. So they must be, they must be licensed by RBI at the same time notified by central government. Then such income for 5 consecutive assessment year beginning from the assessment year in which developmental financial institution is set up would be exempt. So in DFIs की इनकम 5 साल के लिए क्या हो जाएगी, एग्जाम्प्ट हो जाएगी। इन DFIs की इनकम कितने साल के लिए एग्जाम्प्ट हो जाएगी, 5 साल के लिए एग्जाम्प्ट हो जाएगी। Further the capital gain may extend, sorry, further the central government may exempt the exemption for further period not exceeding 5 year subject to fulfillment of such condition as may be prescribed. Central government इस 5 साल के exemption को further 5 साल से exceed कर सकता है subject to condition that may be prescribed. अभी कंडीशन प्रिस्क्राइब नहीं है। ये बात कही गई है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि 5 प्लस 5 का बेनिफिट दे सकते हैं डीएफआई के लिए, लेकिन फर्दर 5 का बेनिफिट तभी मिलेगा जब सेंट्रल गवर्नमेंट सेटिस्फाई रहेगी कुछ कंडीशन सेटिस्फाई करने के द्वारा। किसके द्वारा? डीएफआई के द्वारा। दैट्स इट बेटा। तो दो चैप्टर के Amendment यहां पे खत्म होते हैं। एग्जम्पशन का टॉपिक भी हमने क्या कर दिया, खत्म कर दिया। सबसे पहला Amendment थे बेटा किसके अंदर में, बेसिक्स के अंदर में। दूसरे Amendment थे बेटा किसके अंदर में, एग्जम्पशंस के अंदर में, राइट। एग्जम्पशंस के अंदर में प्रैक्टिकली तीन Amendment थे, 1048C, 1048D, 1048E, तीन Amendment थे। अगर मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो 1048E को आप इंपॉर्टेंट मार्क करके रखिए मेरे हिसाब से। रिकॉल करवा लेता हूं बस फटाफट से। आईएसपीआरएल की जो इनकम आ रही है सेल ऑफ क्रूड ऑयल से, वो इनकम एग्जम्प्ट है। National bank for develop financial infrastructure development, इनकी इनकम एग्जम्प्ट है। डीएफआईज, सरकारी बैंक के अलावा कुछ डीएफआईज भी है जिसको आरबीआई ने लाइसेंस किया है, उनकी इनकम भी क्या हो जाएगी, एग्जम्प्ट हो जाएगी। कितने साल के लिए? 5 साल के लिए। Is that done? बहुत बढ़िया। So basic we have done, exemption we have done. दो टॉपिक के Amendment हमने खत्म कर दिए, राइट। इन पे हमने कोई क्वेश्चन नहीं लिया बिकॉज ये बहुत ही बेसिक लेवल वाली चीजें थी, तो इनके ऊपर हमने कोई क्वेश्चन नहीं लिया। आइए नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर चलते हैं, पीजीबीपी। आइए नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर चलते हैं, पीजीबीपी, पेज नंबर 7 और 8 अकॉर्डिंगली।
पीजीबीपी पेज नंबर सेवन पे आपको मिल जाएगा पीजीबीपी। साहेब पीजीबीपी के अंदर में कहां कहां Amendment हुए हैं, मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं। पीजीबीपी के अंदर में कहां कहां Amendment हुए हैं। सबसे पहला Amendment हुआ है सेक्शन 211, जो बात करता है ब्लॉक ऑफ असेट्स के ऊपर, जो बात करता है किसके ऊपर बेटा, ब्लॉक ऑफ असेट्स के ऊपर। दूसरा Amendment हुआ है 43(6, जो बात करता है डब्ल्यूडीवी, डब्ल्यूडीवी के अंदर में। तीसरा Amendment हुआ है 43 सीए के अंदर में, जो कहता है land and building held as stock in trade. चौथा Amendment हुआ है 44 एडीए के अंदर में, यहां पे किसके ऊपर सेक्शन एप्लीकेबल है, इसके अंदर में Amendment हुआ है। यस, चौथा amendment, sorry one two three four five, fifth amendment हुआ है 44 ए बी टैक्स ऑडिट की लिमिट के अंदर में, टैक्स ऑडिट लिमिट्स के अंदर में क्या हुआ है, चेंज हुआ है। तो मोटे मोटे तौर पे ये पांच Amendment हुए हैं, मोटे मोटे तौर पे ये पांच Amendment हुए हैं। इन पांच Amendment में ये जो Amendment है इसके अंदर में सेक्शन 32 से भी Amendment है, दैट इज डेप्रीसिएशन। ये तीन Amendment कनेक्टेड है, ये तीनों के तीनों डेप्रीसिएशन से रिलेटेड है। 43 CA land and building held as capital asset stock in trade ये है। इस चक्कर में, इस सेक्शन के चक्कर में 56 टू 10 में Amendment हुआ है। इस सेक्शन के चक्कर में 56 टू 10 में Amendment हुआ है, that is provision of gift, इसमें Amendment हुआ है तो वो भी देखेंगे। 44 एडीए में एप्लीकेबिलिटी में चेंज आया है और 44 AB that is tax audit limit के अंदर में चेंज आया है। तो इतनी जगह पीजीबीपी के अंदर में मोटे मोटे तौर पे Amendment हुआ है। इनमें अगर मैं इंपॉर्टेंट की बात करूं, इनमें अगर मैं इंपॉर्टेंट की बात करूं तो डेप्रीसिएशन रिलेटेड Amendment बड़ा Amendment है, तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा, राइट। 44 एबी से रिलेटेड जो लिमिट वाला Amendment है ये बड़ा Amendment रहेगा। हालांकि 44 एडीए में प्रैक्टिकली स्पीकिंग एक क्लैरिफिकेशन जैसा Amendment है, कोई बहुत बड़ा Amendment नहीं है, क्लैरिफिकेशन जैसा Amendment है जिसके ऊपर बहुत दिनों से इशू चालू था वो, राइट। तो चलिए शुरुआत करते हैं पीजीबीपी से। पीजीबीपी से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो हम ब्लॉक ऑफ असेट की डेफिनेशन पढ़ते हैं, क्या इशू था, क्या केस लॉ था और अब क्या Amendment आया है, मैं तीनों बात के ऊपर डिस्कस करूंगा। सबसे पहले depreciation is available on the block of asset, ये हम सभी को पता है। क्या ब्लॉक डिफाइंड है? सेक्शन 2 सबसेक्शन 11 में ब्लॉक डिफाइंड है। आइए सब पढ़ते हैं। सबसे पहले ब्लॉक का डेफिनेशन क्या है। There are two block, tangible, intangible. हम सभी को पता है टैंजिबल के अंदर में बिल्डिंग आता है, फर्नीचर आता है, at the same time plant and machinery आता है। So block of asset, block of asset is defined in section 211 as a group of asset falling within the same class और असेट, टैंजिबल, इनटैंजिबल। टैंजिबल के अंदर में तीन था, building, machinery and furniture. Intangible को जब हम पढ़ते थे तो उसके अंदर में था know how, patent, copyright, trademark, licence, franchise और any other और एनी अदर बिजनेस और commercial rights of similar nature. ये वर्ड लिखा था एनी अदर बिजनेस और commercial rights of similar nature. यानी अगर आप ब्लॉक का डेफिनेशन पढ़ो, अगर आप ब्लॉक का डेफिनेशन पढ़ो, इसमें इंटेंजिबल का डेफिनेशन पढ़ो, इसके अंदर से गुडविल वाज मिसिंग, इसमें गुडविल वर्ड मिसिंग था। चेक कीजिएगा, ये डेफिनेशन थी। आज भी ये डेफिनेशन ऐसी है एक्सेप्ट दिस पार्ट, इस पार्ट को छोड़ दो। बाकी अगर आप डेफिनेशन देखोगे तो इंटेंजिबल के अंदर में know how, patent, copyright, trademark, licence और एनी अदर बिजनेस और commercial rights of similar nature लिखा था। लेकिन भाई जी इसके अंदर में goodwill word was missing, goodwill word was missing. अब इसके ऊपर कई केस लॉज बने पास्ट में भी, अगर आप देखोगे, इनफैक्ट मेरी बुक भी देखोगे उसमें भी। इसमें एक केस था जो बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट था, स्विम सिक्योरिटीज का एक केस था जो कहता था कि भैया ये जो गुडविल है, ये गुडविल है, ये इंक्लूड होता है कहां, other business and commercial rights, other business and commercial rights के अंदर में ये इंक्लूड होता है। मतलब अगर हम ब्लॉक का डेफिनेशन देखते थे तो इसमें इंटेंजिबल कवर होता था, इंटेंजिबल के अंदर में goodwill word was missing. So there was a judgment, Swim Securities judgment, जो कहता था goodwill is covered in other business and commercial rights, goodwill is covered in other business and commercial rights, ये वो कहता था। Since goodwill is covered in other commercial business right, इस गुडविल के ऊपर डेप्रीसिएशन तो बनता था because it was a part of intangible. और आपको तो पता ही है depreciation at the rate of 25% charge किया जाता था किसके ऊपर बेटा, इंटेंजिबल्स के ऊपर। इंटेंजिबल्स के ऊपर depreciation at the rate of 25% charge किया जाता था। लेकिन अब कई जगह पे इश्यूज आते थे, कई जगह पे इश्यूज आते थे। पहला इशू, पहला इशू, गुडविल कभी भी बढ़ने वाला असेट है, एक कम होने वाली चीज नहीं है। एक जनरल परसेप्शन देखे हम गुडविल को लेकर के, तो जब Amendment आया तो इसके मेमोरेंडम ने एक्सप्लेन किया कि भैया गुडविल इन बाय नेचर ये एक इंक्रीमेंटल असेट है, ना कि डिक्रीमेंटल असेट। तो आप इसके ऊपर डेप्रीसिएशन लगा रहे हो, ये पहली बात तो गलत है। दूसरा, अमलगमेशन और डीमर्जर के अंदर में जो गुडविल मिलता है, अमलगमेशन और डीमर्जर के अंदर में जो गुडविल मिलता है, ये डेप्रीसिएबल कैसे हो सकता है? इसको लेकर के कई इश्यूज अराइज होने लग गए कि भैया गुडविल के ऊपर क्या नहीं मिलना चाहिए, डेप्रीसिएशन नहीं मिलना चाहिए। स्विम सिक्योरिटीज ने यह जरूर कहा था कि भैया ये डेप्रीसिएबल एसेट है, इस पर डेप्रीसिएशन होना चाहिए, ये other business and commercial rights के अंदर में आना चाहिए। लेकिन ये बहुत ही कंट्रोवर्शियल इशू भी था एट द सेम टाइम. क्यों? क्योंकि इसका बाय नेचर इंक्रीमेंटल वाला पार्ट होता है, ये डिक्रीमेंटल वाला पार्ट नहीं होता। अमलगमेशन डीमर्जर रिलेटेड ट्रांजैक्शन में भी इसके वैल्यूएशन रिलेटेड इश्यूज आते थे और फिर गुडविल के डेप्रीसिएशन रिलेटेड इश्यूज आते थे।
क्योंकि अमलगमेशन में उल्टा गुडविल के लिए हम पेमेंट करते हैं, तो ये डेप्रिसिएबल असेट्स कैसे जनरेट हुई? तो इसके ऊपर कई मंथन किए गए और मंथन करने के बाद they finally concluded, they finally concluded for once and for all, do one thing, एक चार, ध्यान से सुनिएगा, एक चार दो हजार बीस के बाद, एक चार दो हजार बीस के बाद there will be no depreciation for goodwill of business और प्रोफेशन, चाहे ये परचेज्ड गुडविल हो चाहे ये सेल्फ जनरेटेड हो। वैसे सेल्फ जनरेटेड पे तो पहले से भी कभी नहीं था, बस अब एक क्लैरिटी दे दी कि भैया जो आपका गुडविल है, गुडविल ऑफ बिजनेस और प्रोफेशन, इसके ऊपर हम क्या नहीं देंगे, डेप्रीसिएशन नहीं देंगे। कुल मिलाकर के जमा खर्च ये है कि सिम सिक्योरिटीज का जो केस था, स्विम सिक्योरिटीज का जो केस था उसको कर दिया गया है ओवर रूल। स्विम सिक्योरिटीज का जो केस था इसको कर दिया गया है ओवर रूल। इसका मतलब यह हो गया कि अब डेप्रीसिएशन नहीं मिलेगा, किसके ऊपर, गुडविल के ऊपर, बचे हुए इंटेंजिबल पे मिलेगा जैसे मिलते आया है। लेकिन एक चार दो हजार बीस के बाद, एक चार दो हजार बीस के बाद साहब Amendment बैकडेटेड Amendment है, Amendment जो है ये बैकडेटेड Amendment है, एक चार दो हजार बीस से एप्लीकेबल हो रही है। एक चार दो हजार बीस के बाद आपको क्या नहीं मिलेगा, गुडविल के ऊपर डेप्रीसिएशन नहीं मिलेगा, गुडविल के ऊपर डेप्रीसिएशन नहीं मिलेगा, बाकी सारे इंटेंजिबल्स पे ले लो। अब इशू समझिए, अब इशू समझिए क्या था। सबसे पहले इसके लिए ब्लॉक की डेफिनेशन को अमेंड करना जरूरी था कि other commercial and business right does not include goodwill, क्योंकि ब्लॉक की डेफिनेशन चेंज होगी तो ऑटोमेटिकली बाकी सब जगह Amendment आ जाएगा। Make sense? ब्लॉक की डेफिनेशन चेंज होगी तो बाकी सब जगह Amendment आ जाएगा। This make sense. बस पहला Amendment किया कहां पे, ब्लॉक की डेफिनेशन में। पहला Amendment किया ब्लॉक की डेफिनेशन में, यहां लिख दिया other business and commercial right not being goodwill of business और प्रोफेशन। यहां लिख दिया not being goodwill of business और प्रोफेशन। बस खत्म हो गई बात कि भैया अब ब्लॉक में ही गुडविल इंक्लूड नहीं किया जाएगा। अच्छा जी सर, अब ब्लॉक के अंदर तो Amendment आ गया, ब्लॉक के अंदर तो Amendment आ गया। अब बात समझिएगा, एक चार दो हजार बीस तक, एक चार दो हजार बीस तक, एक चार दो हजार बीस तक कंपनीज ने इंटेंजिबल्स का क्या बनाया होगा, ब्लॉक बनाया होगा, जिसमें गुडविल भी ऑलरेडी इंक्लूडेड होगा। ध्यान दीजिएगा साहब, इंटेंजिबल गुडविल। एक चार दो हजार बीस तक हम इस कंबाइंड एक्टिविटी को क्या मानते थे, इंटेंजिबल का ब्लॉक मानते थे। हम इस कंबाइंड वैल्यू को क्या मानते थे, इंटेंजिबल का ब्लॉक मानते थे। अब एक चार दो हजार बीस से, एक चार दो हजार बीस से साहब, फ्रॉम वन फोर टू thousand twenty Goodwill is not subject to depreciation, whereas other intangible is subject to depreciation. तो क्या करना होगा? क्योंकि 1/4/2020 का जो WDV होगा ये हमें रिकंप्यूट करना पड़ेगा, रिकैलकुलेट करना पड़ेगा to exclude the value of goodwill. यानी आपको नहीं लगता हमें 1/4/2020 को अपने WDV को भी रीएडजस्ट करना पड़ेगा to exclude the depreciated value of goodwill from the depreciated value of intangible block. देखिए 1/4/2020 को intangible plus goodwill, intangible plus goodwill ये पूरा मिला हुआ होगा, अदर इंटेंजिबल प्लस गुडविल। अब 1/4/2020 पे गुडविल का नहीं मिलने वाला, तो आपको नहीं लगता इतने सालों से जो वैल्यू ऑफ गुडविल है, depreciated value of goodwill has to be reduced from depreciated value of intangible, तब जाकर के बैलेंस इंटेंजिबल मिलेगा हमें, और इस बैलेंस इंटेंजिबल पे जैसा डेप्रिसिएशन लेते आए हो वैसा मिल जाएगा। एब्सोल्युटली करेक्ट और नॉट? इसी के लिए 43(6 WDV में Amendment हुआ, 43(6 WDV में Amendment हुआ, जो कहता है कि अब जब आप WDV निकालते रहोगे इंटेंजिबल की, आपको goodwill, depreciated value of goodwill क्या करना होगा, माइनस करना होगा। सो आइए दूसरा Amendment पढ़ते हैं, 43(6। While computing the WDV of the block of asset, while computing the WDV of the block of asset as on 1/4/2020, भाई साहब backdated amendment है। While computing the WDV of the block of asset as on 1/4/2020, that is for previous year 2021, if goodwill of business or profession was a part of block of asset and depreciation was allowed on that assessee up to previous year 1920, actual cost of the goodwill as reduced by the amount of depreciation that would have been allowed to the assessee as if the goodwill was the only asset in the block has to be reduced. However, such amount of reduction cannot exceed the WDV. तो आपको अकॉर्डिंगली WDV के वैल्यू को क्या करना पड़ेगा, एडजस्ट करना पड़ेगा। डेप्रीशिएटेड वैल्यू ऑफ गुडविल इसमें से हटाना पड़ेगा। जो बैलेंस WDV है, इस बैलेंस WDV पे आप डेप्रीसिएशन ले सकते हो। डरने की कोई बात नहीं है, तेरे भाई ने ऑलरेडी इसके ऊपर प्रॉब्लम इंक्लूड किया है, तो डरने की कोई बात नहीं है। देख लीजिए, example is based on amendment, तो ये इंक्लूड किया हुआ है। फिर से एक बार बता दूं जो अभी देख रहे होंगे, welearnclasses.com के फ्री रिसोर्सेस में अवेलेबल होगा, प्लस CA Final के चार्ट्स भी अवेलेबल होंगे, वहां जाके निकाल लेना साहब। Is that done? तो यहां पे क्या आ गया भैया, Amendment आ गया। अब बाय डिफॉल्ट में ब्लॉक में Amendment है, WDV में Amendment है, तो सेक्शन 32 में भी तो Amendment आना ही था। सेक्शन 32 अब क्या बोलेगा भैया, no depreciation shall be allowed on goodwill, खत्म हो गया काम। यानी तीनों Amendment कनेक्टेड Amendment है डेप्रीसिएशन से रिलेटेड, तीनों Amendment कनेक्टेड Amendment है डेप्रीसिएशन से रिलेटेड, काम खत्म, गेम ओवर। चलो इधर आओ, अब एक क्वेश्चन देखो। मुझे लगता है इसी तरीके का क्वेश्चन आपको बनना चाहिए, फिगर्स बदल सकती है।
फिगर्स बदल सकती है, ध्यान से देखिएगा। Example which is based on amendment. V limited commenced the business of manufacturing on April 11, 2016 by acquiring the goodwill of business for rupees 20 lakh. क्या हुआ, 2016 में हम लोगों ने गुडविल लिया 20 लाख रुपीस का, तब तक के तो ये लॉ एग्जिस्ट ही नहीं करता था, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। On the same day it purchase few patent for 30 lakh rupees. Same year के अंदर में पेटेंट भी परचेज किया। After 2016 the company acquires and transfers the following. 2016 के बाद कुछ और ट्रांजैक्शन हुए इस ब्लॉक के अंदर में। In 2017 one patent is transferred for 24 lakh. In 2018 goodwill of another business is acquired and on September 2019 goodwill of competitor is purchased and old patent is transferred. V Limited want to know the amount of depreciation available for tax for the purpose of assessment year 21-22. 21-22 assessment year, जबकि आप, आपका असेसमेंट ईयर 22-23 है, लेकिन ये क्वेश्चन जो होगा ये ओल्ड क्वेश्चन से रिलेटेड होगा, तो हो सकता है आपको ये भी पूछ ले 21-22 एंड 22-23, तो इस तरीके का क्वेश्चन कोई आपको फ्रेम हो सकता है। बैकडेटेड Amendment है। चलिए सबसे पहले ब्लॉक बनाते हैं। ब्लॉक बनाने के लिए हमें सबसे पहले अप्रैल में जाना होगा। अप्रैल के अंदर में बेटा 2016 के अंदर में क्या क्या ट्रांजैक्शन हुए, दो ट्रांजैक्शन हुए। हमने 20 लाख का गुडविल लिया और 30 लाख का पेटेंट लिया, बराबर है। मतलब 2016-17 में हमारा टोटल एक्विजिशन हुआ 50 लाख। आइए इधर देखिए, opening balance as on first April 2016 would be nil. 11th April 2016 को हमने 50 लाख का एक्विजिशन किया, that is 30 lakh plus 20 lakh, 50 lakh का एक्विजिशन किया। क्या 2016 में और कोई ट्रांजैक्शन था? Answer is no. आप मुझे बताइए 2016 में 50 लाख का एक्विजिशन किया, एक्विजिशन हुआ अप्रैल 2016 में, मतलब दोनों asset more than 180 days use हुए। अगर दोनों asset more than 180 days use हुए होंगे तो हमने 25% से डेप्रिसिएशन चार्ज किया होगा। So take on a calculator, take on a calculator, 50 lakh into 25% मतलब 12 लाख 50,000 डेप्रिसिएशन आया होगा for the purpose of 16-17। देखिए आपका depreciation for the previous year 16-17 1250 minus कर दिया, आपका ओपनिंग डब्ल्यूडीवी आ गया 2017 में 37 लाख 50,000। एवरीबॉडी 37 लाख 50,000 आपका टोटल डब्ल्यूडीवी आ गया। कंफर्टेबल मालिक? अब 2017 में क्या हुआ? On June 29 2017 one patent is transferred for 24 lakh. 2017 में इस ब्लॉक में से 24 लाख का पेटेंट ट्रांसफर किया, पेटेंट ट्रांसफर किया तो ठीक है, 37 लाख 50,000 में से पेटेंट माइनस कर दो, बचे हुए पूरे वैल्यू पे डेप्रीसिएशन ले लेना साल भर के लिए।
ये देखिए साहब, इसमें से 24 लाख माइनस हो गए, आपका डब्ल्यू डी वी बचा 13,50,000, 13,50,000 पे 25% का डेप्रीसिएशन 3,37,500 आपका क्या आ गया बेटा, डेप्रीसिएशन आ गया। ये आ गया आपका opening W D V as on 1/4/2018, 10,12,500। Everybody बहुत शानदार। अब 2018 में क्या हुआ? In 2018 goodwill of another business is acquired for 2 lakh and new patent is purchased for 3 lakh. मतलब 2018 में 5 लाख रुपीस का एक्विजिशन हुआ, एक हुआ जुलाई में और पेटेंट की डेट भी नहीं दी है, मतलब ये जुलाई में ही हुआ, एंड लिखा है, मतलब अगेन मोर देन 180 डेज यूज। 2018 में भी full depreciation, so 5 lakh rupees add हो जाएगा, 10,12,500 प्लस 5 लाख का एडिशन, टोटल हुआ आपका 2019 तक के 15,12,500, 15,12,500 पे 25%, ये आया आपका 3,78,125। याद रखिए हमने फुल डेप्रीसिएशन लिया क्योंकि 2018 में भी असेट मोर देन 180 डेज यूज हुआ होगा। यही अगर 180 डेज से लेस यूज हुआ होगा, यही अगर 180 डेज से लेस यूज हुआ होगा तो अकॉर्डिंगली हम डेप्रीसिएशन जो लेते थे वो हाफ लेते थे। अभी तक हम कहां पहुंचे? फर्स्ट अप्रैल 2019 पे पहुंचे अभी हम, जिसका डब्ल्यूडीवी आया 11,34,375। वापस चलते हैं 2019 में क्या हुआ? In September 2019, goodwill of competitor is purchased for 1,50,000 and old patent is transferred for 25,000. मतलब 150 ऐड होगा और 25 लेस होगा, 150 ऐड होगा और 25 लेस होगा। लीजिए साहब, 150 ऐड कर दिया, 25 लेस कर दिया, ये आया आपका WDV 12,59,375, 12,59,375 का 25%, ये आ गया आपका डेप्रीसिएशन फॉर 1920 3,14,844 और ओपनिंग बैलेंस आ गया आपका 9,44,531। ये आया आपका opening balance as on first April 2020 20, first April 2020 20, first April 2020 20 का आपका ओपनिंग बैलेंस आ गया 9,44,531। अब मैं मेरे सारे बच्चे से पूछना चाहता हूं, अब मैं मेरे सारे बच्चों से पूछना चाहता हूं, प्लीज टेल मी, क्या इसके अंदर में आपका गुडविल भी इंक्लूडेड है? क्या इसके अंदर में आपका गुडविल भी इंक्लूडेड है? क्या इसके अंदर में आपका गुडविल भी इंक्लूडेड है? यस। लेकिन 1 अप्रैल 2020 से, फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 2020, गुडविल पे नहीं मिलेगा, बचे हुए असेट्स पे मिलेगा। गुडविल पे नहीं मिलेगा, बचे हुए असेट्स पे मिलेगा। मतलब आपको क्या करना होगा, इस डेप्रीशिएटेड वैल्यू ऑफ इंटेंजिबल्स में से depreciated value of goodwill minus करनी होगी, डेप्रीशिएटेड वैल्यू ऑफ इंटेंजिबल्स में से depreciated value of Depreciation, depreciated value of intangibles में से depreciated value of goodwill minus करनी होगी। यानी हमें अब गुडविल को एक सेपरेट ब्लॉक मान करके क्या करना होगा, कैलकुलेशन करना होगा। सपोज इस ब्लॉक में गुडविल के अलावा कुछ नहीं होता, सपोज इस ब्लॉक में गुडविल के अलावा कुछ नहीं होता तो क्या होता, आइए देखते हैं। The opening balance of the block of intangible on 1st April 2020 is 944,531. The block comprises of goodwill and patent. For the previous year 2021, goodwill of the business or profession is not eligible for depreciation. To find out the depreciation on patent for the previous year 2021, the depreciated value of goodwill, the depreciated value of goodwill shall be deducted from the opening balance of the block. For this purpose, depreciated value of goodwill shall be calculated as if the goodwill is the only asset in the block. अब वापस से शुरुआत करते हैं। 2016 में, 2016 में आप अब सिर्फ गुडविल पे फोकस करना। 2016 में आपने 20 लाख का गुडविल लिया, ठीक है सर, ये आया ओपनिंग बैलेंस नील। 11 अप्रैल को आपने 20 लाख का लिया, गुडविल के अलावा कोई एसेट नहीं है मान लो, तो 20 लाख पे 25% का depreciation, that is 5 lakh rupees for the year 16-17, खत्म। आपका ओपनिंग डब्ल्यूडीवी आ गया कितना बेटा, 15 lakh rupees on 1 April 2017, as if there is no other asset in the block. 2017 में कुछ हुआ क्या? 2017 में सिर्फ एक पेटेंट ट्रांसफर हुआ, मतलब 2017 में हमने कुछ नहीं किया। 15 लाख पे again 25% on 15 lakh again 25% depreciation. Yes, so 15 lakh into 25%, 3,75,000 as depreciation for the previous year 17-18। ये आ गया 2018 का आपका WDV। 2018 में क्या हुआ? 2018 में हमने गुडविल एक्वायर किया 2 लाख रुपीस का, 2 लाख ऐड हो जाएंगे, ये 2 लाख ऐड हो गए, मेरा WDV increase हो गया 13,25,000। अब 13,25,000 पे 25%, that comes to 3,31,250, that comes to 3,31,250। अब इस 3,31,250, 3,31,250, 3,31,250 2018 तक क्या है। 2019 में क्या हुआ? हमने एक और गुडविल एक्वायर किया कॉम्पिटिटर का, हमने गुडविल एक और एक्वायर किया कॉम्पिटिटर का, लो साहब कॉम्पिटिटर का गुडविल एक्वायर किया एक और, सो 9,93,750 में हमने एक और एक्वायर किया 1,50,000 का, हमारा WDV increase हो गया 11,43,750 पे। 1920 का डेप्रीसिएशन भी माइनस कर देंगे 25% पे, लीजिए ओपनिंग बैलेंस भी आ गया गुडविल का 8,57,813। अब देख मेरे पास डेप्रीशिएटेड वैल्यू ऑफ इंटेंजिबल है, डेप्रीशिएटेड वैल्यू ऑफ गुडविल है। इंटेंजिबल की डेप्रीशिएटेड वैल्यू में से गुडविल की डेप्रीशिएटेड वैल्यू माइनस कर दूं तो सिर्फ पेटेंट की वैल्यू बचेगी जिस पे डेप्रीसिएशन मिलेगा।
So opening balance of the block nine lakh forty four thousand five thirty one, ये रहा। इसमें से depreciated value of goodwill minus कर दूंगा eight lakh fifty seven thousand eight one three. तो चेक कर लीजिए, आपका सिर्फ पेटेंट का वैल्यू बचा eight six seven one eight, इस पे twenty five percent current previous year twenty twenty one का ये आ गया ट्वेंटी वन सिक्स एट्टी। आपका ओपनिंग बैलेंस बन गया एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस का सिक्सटी फाइव जीरो थर्टी एट। हो सकता है एग्जाम एक्सटेंड करके आपको पूछ ले असेसमेंट ईयर twenty two twenty three, twenty two twenty three का पूछा तो इसमें से ट्वेंटी फाइव परसेंट और माइनस कर देना for the previous year twenty one twenty two. Yes, six five zero three eight into twenty five percent less equal to four eight double seven eight, ये मेरा डब्ल्यू डी वी आ जाएगा। सिक्स फाइव जीरो थ्री एट का twenty five percent one six two five nine point fifty, ये मेरा डेप्रीसिएशन आ जाएगा for the purpose of assessment year twenty two twenty three. Everybody yes और नो? चेक करिए साहब, चेक करिए। डन है सर। तो अगर आप देखें ये एक Amendment है, इंपॉर्टेंट भी है एज वेल एज इजी भी है। मैंने आपको प्रॉब्लम दिया है, इस प्रॉब्लम को एक बार प्लीज फिर से चेक कीजिएगा, इस प्रॉब्लम को फिर से चेक कीजिएगा। हालांकि बहुत इजी है। डेप्रीसिएटेड वैल्यू ऑफ इंटेंजिबल्स में से डेप्रीसिएटेड वैल्यू ऑफ गुडविल को माइनस कर दीजिए, जो बैलेंस बचा इस पे आप नॉर्मल जैसे डेप्रीसिएशन लेते आए हो बिल्कुल वैसे डेप्रीसिएशन लेते रहो, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो अगर आप देखोगे प्रैक्टिकली पीजीबीपी के तीन amendment we have sorted, done. Done है प्रभु। कोई डाउट होगा, कोई डाउट होगा प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख देना, पॉसिबल होगा तो मैं जरूर रिप्लाई कर दूंगा, पॉसिबल होगा तो मैं जरूर रिप्लाई कर दूंगा। यस, चलिए थर्ड Amendment पे चलते हैं।
थर्ड Amendment पे चलते हैं। सेक्शन 36 में हुआ ये Amendment है। हालांकि Amendment को मैं इंपॉर्टेंट मार्क नहीं करूंगा, मैंने ऑलरेडी इन अमेंडमेंट्स को इंपॉर्टेंट मार्क कर लिया। इस क्वेश्चन को आप लिख दीजिएगा must see before exam, must see before exam. Done. मैं नेक्स्ट Amendment पे आ गया, हालांकि मैं इसको इंपॉर्टेंट Amendment नहीं कहता। पहले इशू समझिए, फिर आपको समझ में आएगा ये Amendment की जरूरत क्या थी। Employees contribution to provident fund is deducted by employer. Employees contribution to provident fund is deducted by employer. Employer जैसे ही इसे डिडक्ट कर देता है, ये उसके लिए इनकम मानी जाती है। And if paid before the due date, it is treated as expenses and such expenses is allowed while computing PGBP under section 36. Employee contribution जो होता है ये एम्प्लॉयर डिडक्ट कर लेता है, जैसे ही वो डिडक्ट करता है ये उसकी इनकम मानी जाती है। किसकी? एम्प्लॉयर की। ये एम्प्लॉयर की इनकम मानी जाती है। एम्प्लॉयर की इनकम माने जाने के बाद अगर वो उसे ड्यू डेट से पहले पे कर देता है, अगर एम्प्लॉइज कंट्रीब्यूशन वो जमा करवा देता है ड्यू डेट से पहले, तो वो एक्सपेंसेस माना जाता है and this expenses is allowed as deduction while computing the PGBP of employer. अब इशू कहां था? इशू था इस ड्यू डेट को लेकर के। ये ड्यू डेट मतलब क्या होगी? अगर आपको याद हो तो there is a section called as 43B, there is a section called as 43B जो कहता है अगर प्रोविडेंट फंड का कंट्रीब्यूशन, अगर प्रोविडेंट फंड का कंट्रीब्यूशन आप डिपॉजिट कर देते हैं before filing the due date of ROI, तो that would be allowed as deduction. बराबर है। अब यहीं पे एक सेक्शन नया आता है अपना रोल प्ले करने के लिए, that section is section 43B। Section 43B बोलता है प्रोविडेंट फंड का जो कंट्रीब्यूशन है, प्रोविडेंट फंड का जो कंट्रीब्यूशन है, अगर रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले एम्प्लॉयर ने डिपॉजिट करवा दिया तो it was allowed as deduction. अब ड्यू डेट को लेकर के, ड्यू डेट को लेकर के इशू था, क्योंकि सेक्शन 43 कहता, 43B कहता था कि अगर रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले आपने पे करवा दिया then it will be allowed as deduction. Return filing की ड्यू डेट से पहले आपने पे करवा दिया then it will be allowed as deduction. पर कुछ बुद्धिजीवी लोगों का यह मानना था कि यहां पे जो ड्यू डेट लिखी है, ये ड्यू डेट में वर्ड लिखा है अंडर द रेलेवेंट एक्ट। हालांकि अगर आप बेयर प्रोविजन भी पढ़ते तो उसके अंदर में हमेशा से ये लिखा था under the relevant act. Under the relevant act का मतलब प्रोविडेंट फंड एक्ट में जो ड्यू डेट्स लिखे हैं उन ड्यू डेट्स के पहले पे कर दिया तो डिडक्शन मिलना चाहिए था। हालांकि 43 भी कहता था कि उन डेट्स के बाद भी पे किया लेकिन रिटर्न भरने से पहले पे कर दिया तो अलाउड एज डिडक्शन। अब यहां पे कंट्रोवर्सीज होती थी, यहां पे कंट्रोवर्सीज होती थी। एम्प्लॉयर जो होता था ये इसे रिटर्न भरने के ड्यू डेट से पहले पे करता था, not within the due date of the relevant act, not within the due date of the relevant act. AO जब असेसमेंट करता था, एओ बोलता था ये तो रेलेवेंट एक्ट के अंदर है ही नहीं, ये तो रेलेवेंट एक्ट के अंदर है ही नहीं, और सिंस ये रेलेवेंट एक्ट के अंदर में नहीं है मैं इसे डिसअलाउ करता हूं। एओ बोलता था सर सेक्शन 43 बी में आप ही ने तो कहा है कि ड्यू डेट से पहले पे कर दिया तो अलाउ होगा, अब आप क्यों डिसअलाउ कर रहे हो? वो कहता था लेकिन सेक्शन 36 में तो रेलेवेंट ड्यू डेट लिखी हुई है, रेलेवेंट ड्यू डेट के अंदर में तुमने पे नहीं किया, मैं डिसअलाउ करूंगा। अब यहां पे एक टसल क्रिएट हो जाता था और ये बहुत ही प्रोलॉन्ग्ड इशू था कि क्या एम्प्लॉइज कंट्रीब्यूशन के लिए रेलेवेंट एक्ट की ड्यू डेट देखा जाए या 43 बी देखा जाए, ये क्वेश्चन था और ये बहुत डिस्प्यूटेड मैटर था। हालांकि इस पे कई जजमेंट्स भी आए, कुछ जजमेंट्स फेवर करते थे 43 बी एप्लीकेबल, कुछ जजमेंट्स फेवर करते थे रेलेवेंट एक्ट एप्लीकेबल, और ये बहुत कंट्रोवर्शियल इशू था। अब इस कंट्रोवर्शियल इशू को सॉल्व करने के लिए फाइनेंस एक्ट खुद सामने आ गया। फाइनेंस एक्ट ने बोला भैया एम्प्लॉइज कंट्रीब्यूशन के ऊपर 43 बी एप्लीकेबल नहीं है। ये प्रोलॉन्ग्ड इशू को उन्होंने वंस एंड फॉर ऑल खत्म कर दिया, ये कहते हुए कि ये आज भी एप्लीकेबल नहीं है और हम मान रहे हैं ये कभी एप्लीकेबल नहीं था, ना ये आज एप्लीकेबल है और हम ये मान रहे हैं कभी एप्लीकेबल नहीं था। मतलब employee contribution to provident fund का डिडक्शन एम्प्लॉयर को तभी मिलेगा जब एम्प्लॉयर इस कंट्रीब्यूशन को रेलेवेंट फंड की ड्यू डेट के पहले डिपॉजिट कर दे। अगर वो रेलेवेंट फंड की ड्यू डेट के बाद डिपॉजिट करता है, it will not be allowed as deduction. मुझे ऐसा लगता है हो सकता है आपको पीजीबीपी का वो जो टोटल इनकम वाला क्वेश्चन आता है, टोटल इनकम वाले क्वेश्चन में एक एडजस्टमेंट ऐसा दे देगा, employee contribution is deposited after the due date but before filing return of income. बताइए इसका क्या होना चाहिए? आपने उसे डिसअलाउ करना है अगर ये रिलेवेंट ड्यू डेट के बाद जा रहा है तो। अगर ये रिलेवेंट ड्यू डेट के बाद जा रहा है तो आपने इसे डिसअलाउ करना चाहिए। रिलेवेंट ड्यू डेट कब की? 43 बी की ना, ना, रिलेवेंट एक्ट की। Amount received by assessee employer as contribution from his employee towards their welfare fund would be allowed only if such amount is credited on or before the due date. Any sum received by employee as a contribution towards the welfare fund will be allowed only if Such sum is credited by the taxpayer to the employee account in the relevant fund on or before the due date. As per EPF scheme, the amount under the consideration in respect of wages of employee shall for any particular month be paid within 15 days from the close of every, every month. मैंने यहाँ पे जानबूझ के ईपीएफ का ड्यू डेट भी लिखा है, जब भी रिसीव करते हो अगले महीने के पहले 15 से पहले आपको पे करना है। Note, it is clarified that the provision of 43B shall not be applicable. ये है Amendment. हम ये मान रहे हैं, उन्होंने क्लैरिफिकेशन बोल करके लेके आया कि 43B इसके ऊपर एप्लीकेबल ही नहीं। सीधे शब्दों में अब बात, सीधी बात, नो बकवास। If employee contribution deposited before the due date in relevant act allowed as deduction, else disallowed, else disallowed. अब यहां से एक और क्वेश्चन जन्म लेता है, हालांकि जिसका आंसर प्रैक्टिस में क्या होता है मैं आपको बता देता हूं। एक और क्वेश्चन जन्म लेता है, चलिए सर इस साल अलाउड नहीं हुआ पर अगले साल तो ये एक्चुअली पेड हो गया, अगले साल डिडक्शन इसका मिलेगा। Normal practice answer is yes. अगर मैं प्रैक्टिस की बात करूं आंसर यस है कि भैया अगले साल इसका बेनिफिट जरूर मिल जाएगा, अगले साल इसका बेनिफिट जरूर मिल जाएगा क्योंकि वो उस साल के लिए पेड है। हालांकि इस पॉइंट पे क्लैरिफिकेशन नहीं है, पर ये जनरल प्रैक्टिस है, हम प्रैक्टिस में भी यही काम करते हैं कि चलिए इस साल नहीं मिल रहा है, अगले साल ड्यू डेट से बाहर चले गया, डिडक्शन अगले साल क्लेम कर लोगे। Is that done? Exam point of view not so relevant, not so relevant question, पर हाँ एक क्वेश्चन ऐसा आपको फ्रेम किया जा सकता है within the total income only, इसके ऊपर सेपरेट क्वेश्चन शायद ही फ्रेम हो। डन है प्रभु? चलिए नेक्स्ट Amendment पे चलते हैं। Amendment number 4, section 43 CA, land building held as stock in trade. Wait a minute, पहले प्रोविजन समझाता हूं और बाद में आपको इसके Amendment से रिलेटेड डिटेल बताऊंगा। वैसे बच्चे अगर आपको याद हो, वैसे अगर आपको याद हो तो हम एक सेक्शन पढ़ते हैं सेक्शन 50C, जब हम कैपिटल गेन में होते हैं, when land and building is held as investment. अगर लैंड एंड बिल्डिंग आपकी इन्वेस्टमेंट बोल करके होल्ड की गई है तो यहां पे हम एक प्रोविजन पढ़ते हैं, if stamp duty value exceed 110% of consideration, Stamp duty value is equal to full value of consideration. कुछ याद आ रहा है ऐसा प्रोविजन? ये प्रोविजन हम 50 सी में पढ़ते थे, यही प्रोविजन सेम थी 43 सी ए में भी। 43 सी ए पीजीबीपी का एक सेक्शन है, ये तब एप्लीकेबल होता है when land and building is held as stock in trade, क्योंकि अगर वो स्टॉक इन ट्रेड है तो कैपिटल एसेट नहीं है, कैपिटल एसेट नहीं है तो कैपिटल गेन में नहीं जा सकता था। तो जो बिल्डर लॉबी होती थी, जो लोग स्टॉक इन ट्रेड रखते हैं, लैंड एंड बिल्डिंग जिनके लिए स्टॉक इन ट्रेड है, वो जब लैंड एंड बिल्डिंग सेल करते थे तो इनके लिए सेक्शन एप्लीकेबल होता था 43 C A, wherein the provision was again similar, if stamp duty value exceed 110% of consideration then stamp duty value is equal to full value of consideration. ये यहां पे भी सेम प्रोविजन थी, मतलब जो प्रोविजन 50 सी में थी वही प्रोविजन 43 सी ए में भी थी। याद आ रहा है कुछ? मैंने 43 सी ए आपको डायरेक्टली इसलिए नहीं बताया क्योंकि ज्यादा प्रचलित सेक्शन 50 सी है, तो 50 सी तो बाय डिफॉल्ट में ऑलमोस्ट हर बच्चे को याद होगा ही होगा। 43 सी में भी सेम सेक्शन था, दोनों की प्रोविजन सेम थी। अब Amendment आया है फाइनेंस एक्ट 2021 से, Amendment आया है 43 सी ए में, 50 सी में Amendment नहीं आया। Amendment आया है 43 सी ए में। Amendment क्या है? Amendment है स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 110% के जगह हम 120% लेंगे कंसिडरेशन का, if few conditions are satisfied. Point to be noted, क्या Amendment आया है? हम 110% के जगह 120% लेंगे if few conditions are satisfied. दो सवाल की क्लैरिटी, पहला, वेदर 110% वाला प्रोविजन एग्जिस्ट और abolished? Exist. If conditions are satisfied, you will take 120% for taking stamp duty value. If conditions are not satisfied, still you will take 110% of consideration for the purpose of section 43 CA. मतलब Amendment क्या आया है? अगर कंडीशन सेटिस्फाई हुई, रूल क्या था? If stamp duty value exceed 110% of consideration, if stamp duty value exceed 110% of consideration, stamp duty value is full value of consideration. 120% की जगह 120% लेंगे। कब? अगर कंडीशन सेटिस्फाई हुई। कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई, still you will take 110%। Condition satisfy हो गई, you will take 120%। Getting और नॉट? गेटिंग और नॉट? पक्की बात, चेक। डरने का नहीं, इस पे एग्जाम्पल भी है। Land and building is held as stock in trade where the stamp duty value exceed 110% of consideration received or accruing, then stamp duty value shall be full value of consideration for the purpose of computing PGBP. Instead of 110%, take 120% if few conditions are satisfied.
कंडीशंस तीन, the transfer of residential unit take place during twelfth November 2020 to 30 June 2021। अगर, अगर ये रेसिडेंशियल यूनिट ट्रांसफर हुआ है नवंबर 2020 से लेकर के जून 2021, हालांकि आपको तो अप्रैल से जून ही देखना है, दैट इज आपका previous year. Such transfer is by way of first time allotment of residential unit. ये जो ट्रांसफर हुआ है ये फर्स्ट टाइम अलॉटमेंट हुआ है रेसिडेंशियल यूनिट का। किसके द्वारा, किसको? बिल्डर द्वारा, जो भी उस घर में रहने जा रहा है, जिसका पोजेशन है उसको फर्स्ट टाइम अलॉटमेंट है। The consideration is not exceeding 2 crore. The consideration is not exceeding 2 crore. The consideration is not exceeding 2 crore. तीन कंडीशन है, 110 के जगह 120% लोगे, कहां? 50 सी में नहीं, 43 सी ए में। कब? पहला, ये जो ट्रांसफर होना चाहिए ये नवंबर 2020 से लेके 30 जून 2021 के बीच में होना चाहिए। ये transfer is by way of first time allotment, पहली बार बिल्डर से ओनर को जा रहा है। तीसरा, ये जो कंसिडरेशन है for that particular property is not exceeding 2 crore rupees. अगर ये तीन कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो आपको इंस्टेड ऑफ 110% 120% लेना है। रेसिडेंशियल यूनिट का मतलब क्या होता है? सीधे शब्दों में फ्लैट। इतना बड़ा डेफिनेशन पढ़ने से पहले ही बता रहा हूं, सीधे शब्दों में फ्लैट, इसीलिए फोटो में भी मैंने एक फ्लैट सिस्टम को ही रखा, या एक independent bungalow within a housing society. अब पढ़ लो रेसिडेंशियल यूनिट का definition. An independent housing unit with separate facility for living, cooking, sanitary. एक फ्लैट इमेजिन करो, एक फ्लोर पे चार घर, चारों का डोर अलग अलग, सैनिटरी अलग अलग, कुकिंग अलग अलग। An independent housing unit with a separate facility of living, cooking, sanitary requirement distinctly separated from other residential unit within the building. एक ही बिल्डिंग के अंदर में दो घर अलग अलग, which is directly accessible from an outer door, जो एक आउटर डोर से एक्सेसिबल है, मतलब एक घर से दूसरे घर में नहीं जाना, हर एक का सेपरेट डोर है जो आउटर से एक, एक कॉमन अप्रोच एरिया से जिसका सबका ओपनिंग रहेगा, which is directly accessible from an outer door और through an interior door in a shared hallway. जैसे आप लिफ्ट से बाहर निकलते हो एक शेयर्ड हॉलवे होता है और, uh, सभी के अलग अलग डोर होते हैं, and not by walking through the living space of another house. सीधे शब्दों में एक independent bungalow within a society या फिर एक flat scheme within a society, ये है रेसिडेंशियल यूनिट। तो अगर बिल्डर कोई रेसिडेंशियल यूनिट ट्रांसफर कर रहा है जून 2021 तक के और कंसिडरेशन उस फ्लैट का 2 करोड़ के ऊपर नहीं जा रहा, instead of 110% you can take 120%, instead of 110% you can take 120%। इसे और बेहतर समझने के लिए हमने एग्जाम्पल भी रखा है, हमने एग्जाम्पल भी रखा है। यस, चेक कीजिएगा। X purchase a newly constructed residential unit of 4500 square feet under the first allotment from DEF Builders.
First allotment मतलब पहली बार बिल्डर किसको दे रहा है, उस ओनर को दे रहा है, 4500 स्क्वायर फीट का। Following situation is there. Date of agreement 14 October 2020, 14 October 2020, 14 October 2020। October है, 14 अक्टूबर 2020 लिखा है। Advance is paid 2 crore 2 crore 2 crore, ये एडवांस एनईएफटी के थ्रू आया है। वैसे ये प्रोविजन हम क्यों रिकॉल कर रहे हैं, याद करो 50 सी और 43 सी में एक और प्रोविजन है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कब की लेना, stamp duty value, stamp duty value कब की लेना। स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू जनरली आप डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन की ले सकते हो, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू जनरली आप डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन की ले सकते हो, लेकिन स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू आप किसकी लोगे, डेट ऑफ अग्रीमेंट की लोगे। अगर कंसिडरेशन या part of consideration date of agreement पे मिला हो और ये मिला हो अकाउंट पे ही चेक ड्राफ्ट ईसीएस पे, याद आ रहा है। डेट ऑफ अग्रीमेंट भले ही अक्टूबर को हुआ है, आपने अक्टूबर में एडवांस भी पे कर दिया है कुछ एनईएफटी के थ्रू, 20 लाख 20 लाख 20 लाख, कंसिडरेशन है 2 करोड़, मतलब one of the condition is satisfied कि 2 करोड़ के ऊपर कंसिडरेशन जा नहीं रहा। Stamp duty value on October 14, stamp duty value October 14 का स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू था 2.4, 2.7 और 2.3, ठीक है। डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन 6 मार्च, 30 जून, 25 जुलाई। वेट, आपके लिए डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन काम का है, क्योंकि ट्रांसफर कब माना जाता है, जब डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन हुआ। पॉइंट सोच के देख बेटा, 6 मार्च 2021 इस पे Amendment एप्लीकेबल है क्योंकि ये नवंबर 2020 से लेकर के जून 2021 तक के है। इस पे Amendment एप्लीकेबल है क्योंकि ये जून 2021 तक के है, लेकिन ये डेट बाय डिफॉल्ट में जुलाई 2021 पे जा रही, यानी यहाँ पे 110% लेंगे या 120 लेंगे, 110% ही लेंगे, क्योंकि 120% का क्राइटेरिया तभी एप्लीकेबल है जब ट्रांसफर, ट्रांसफर कब माना जाता है, जिस दिन रजिस्ट्री होती है। रजिस्ट्री अगर आपकी you know नवंबर 2020 से लेके जून 2020 तक के होगी तो, तो इस पे तो आप बाय डिफॉल्ट में 110% लोगे, यहां 120% ले सकते हैं। रुकना, आगे चलते हैं। Stamp duty value as on the date of registration 2.5 crore, 2.4 crore, ठीक है। टैक्स इंप्लीकेशन बताइए एक्स के हाथ में भी और डीईएफ बिल्डर के हाथ में भी। वैसे मैं आपको याद दिला दूं, डीईएफ बिल्डर के लिए तो ये स्टॉक इन ट्रेड हुआ, मतलब डीईएफ बिल्डर के लिए तो 43 सीए एप्लीकेबल है। In the above case, part of the consideration is paid through NEFT on the date of agreement. Consequently, stamp duty value as on the date of agreement shall be taken for the purpose of safe harbor limit. Moreover, safe harbor limit for the purpose of section 43C and 50C has been increased from 110% to 120%, या आप सीधा 10 और 20 भी रखो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। These conditions are satisfied. Is residential unit transferred within this date? Yes, yes, but no. Is it by way of first time transfer? Yes. Whether consideration do not exceed? Yes. यानी यहां के लिए सेफ हार्बर लिमिट 120% होगी, यहां के लिए 120% होगी, लेकिन यहां के लिए 10% ही होगी। अब sale consideration is 2 crore, stamp duty value कब का लोगे आप? स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कब का लोगे आप? Stamp duty value as on the date of agreement, because consideration और पार्ट ऑफ द कंसिडरेशन आपके अकाउंट पे ही चेक ड्राफ्ट और ईसीएस से पहले पे कर दिया था, तो ये आपका 2.4, 2.4, 2.2 करोड़ आ गया। अब चेक करिए, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू भी दी है आपको, कंसिडरेशन भी दिया है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू भी दी है, कंसिडरेशन भी दिया है। चेक करिए साहब, चेक करिए, 2 करोड़ प्लस 20%, 2 करोड़ 40 लैक्स आ गया। आपका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू भी 2 करोड़ 40 लाख है। क्या stamp duty value exceeding 120% of the consideration? No. In that particular case actual consideration will become consideration. Check कीजिएगा, सिंस आपका रजिस्ट्रेशन, सिंस आपका registration within the specified date है, फर्स्ट टाइम अलॉटमेंट है, कंसिडरेशन 2 करोड़ के ऊपर नहीं जा रहा, तो डीईएफ बिल्डर के लिए फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या पकड़ा जाएगा? If stamp duty value exceed 120% of consideration then only we will take stamp duty value. अब कंसिडरेशन है 2 करोड़ रुपए प्लस 20% ऐड कर दो। अगर आपका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू इससे ऊपर जाता, 2.4 करोड़ से ऊपर जाता, तो हम स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू लेते। क्या आपका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 2.4 करोड़ से ऊपर जा रहा है? नहीं, तो एक्चुअल कंसिडरेशन को ही कंसिडरेशन माना पड़ेगा, इसीलिए एक्चुअल कंसिडरेशन को ही कंसिडरेशन माना for the purpose of DEF builder. दूसरी सिचुएशन में आते हैं, अगेन 20% का क्राइटेरिया लगेगा, यहां पे 20% का क्राइटेरिया लगेगा। चलिए बताइए, आपका 2.7 करोड़ रुपीस था सिचुएशन 2 में, आपका stamp duty value as on the date of agreement 2.7, because आपका part of the consideration paid था अग्रीमेंट के दिन पे बाय एनईएफटी, 2.7 करोड़ रुपीस है, कंसिडरेशन था 2 करोड़ रुपीस, इस पे 20% ऐड कर दो तो भी आता है 2.40, 2.40। क्या स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 2.40 से ऊपर है? यस। तो डीईएफ बिल्डर के लिए 43 सीए में कंसिडरेशन लिया जाएगा 2.70 crore, because, because stamp duty value exceed 120% of consideration. Here stamp duty value was not exceeding 120% of consideration.
एवरीबॉडी। अब आते हैं थर्ड पार्ट पे। थर्ड पार्ट अगर आप देखोगे तो स्टैम्प ड्यूटी है 2.3 करोड़ रुपीस। यहां पे सिंस ये ड्यू डेट के बाहर जा रहा है, मतलब आज भी 110%, सो 2 करोड़ प्लस 10% 2.20। क्या स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 110% कंसिडरेशन से ऊपर है? यस, तो यहां पे हम 2.30 करोड़ रुपीस लेंगे। Everybody, since stamp duty value exceed 110% of consideration. Check कर लीजिए साहब पूरा एक बार। 43 CA डन। इससे ही रिलेटेड 56 टू 10 बताऊंगा। एवरीबॉडी डन प्रभु। अब 56 टू 10 ये इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस का एक सेक्शन है जहां पे गिफ्ट टैक्सेबल होता है। यहां पे एक प्रोविजन है इमूवेबल प्रॉपर्टी को लेकर के जो इनएडिक्वेट कंसिडरेशन में एक्वायर की है। लॉ कहता है if stamp duty value minus consideration exceed higher of 50,000 and 10% of consideration, then difference is taxable as gift. Section 56(2 IFOS का है, वहां पे भी Amendment हुआ है 43 CA के कारण, जो कहता है इमूवेबल प्रॉपर्टी अगर इनएडिक्वेट कंसिडरेशन में एक्वायर की है, इमूवेबल प्रॉपर्टी अगर इनएडिक्वेट कंसिडरेशन में एक्वायर की है, where stamp duty value minus consideration, where stamp duty value minus consideration exceed higher of, exceed higher of 50,000 and 10% of consideration, the difference is taxable as gift. अब इधर आते हैं, यहां देखते हैं पहला सिचुएशन अगर देखें, क्या स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू मेरी 120% ऑफ कंसिडरेशन, अच्छा Amendment यहां पे भी क्या आया है, यहां पे भी 10% के जगह हम 20% लेंगे if conditions are satisfied, condition given in 43 CA is satisfied. अब अगर मैं सिचुएशन 1 देखूं, यहां पे भी सेम Amendment आया है, मतलब मैं आपको पीजीबीपी से कहां का Amendment दिखवा रहा हूं, कंप्लीट करवा रहा हूं, आईएफओएस का Amendment कंप्लीट करवा रहा हूं। पहला सिचुएशन, क्या मेरा स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 120% के कंसिडरेशन के ऊपर था पहले सिचुएशन में? आंसर इज नो। जब ये था ही नहीं तो 56 टू 10 में भी नील ही आएगा। सिचुएशन नंबर 2, क्या मेरा स्टैम्प ड्यूटी कंसिडरेशन के 120% के ऊपर था? यस, तो 70 लाख टैक्सेबल आ जाएगा। 70 लाख बीइंग 2.7 करोड़ माइनस 2 करोड़, 70 lakh, the difference is higher of 50,000 and 20% of consideration. तीसरा 2.3 करोड़, 2.3 करोड़ क्या आपके 2 करोड़ से ऊपर था? 110% ऑफ कंसिडरेशन से ऊपर था? यस। यहां कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही थी, मतलब 110% वाला रूल लगेगा, यहां पे भी 30 लाख टैक्सेबल हो जाएगा। चेक कर लीजिए। So this is a super problem जहां पे आपको दो सेक्शन एक साथ Amendment वाले मिल रहे हैं, 43 CA as well as 56 to 10, दोनों एक साथ मिल रहे हैं। ये एग्जाम्पल जरूर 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 सॉल्व करके जाना। सो वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, जरूर सॉल्व करके जाना। एवरीबॉडी यस और नो चेक करो मालिक। डन है मेरे बच्चा, दैट्स इट। ये Amendment इंपॉर्टेंट Amendment की कैटेगरी में है, ये Amendment इंपॉर्टेंट Amendment की कैटेगरी में है। तो पीजीबीपी के अंदर में सेक्शन 32 इंपॉर्टेंट था, पीजीबीपी के अंदर में 43 सीए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका एक लिंक आईएफओएस के साथ जुड़ता है। डन है सर।
चलिए बहुत शानदार। देखिए page number at the same time 29 पे जाइए, 29 पे जाइए। ये Amendment हमने ऑलरेडी कर लिया, 110% के जगह 120% वाला। यहाँ पे लिख दीजिए refer with 43 CA and also look question, same ही चीज लिखिए वापस। तो IFOS का एक और Amendment हमने 43 CA के साथ ही कंप्लीट कर लिया प्रभु। Is that done? चलिए नेक्स्ट Amendment पे आते हैं 44 AB। नेक्स्ट Amendment पे आते हैं 44 AB। 44 AB क्या करता है? इसके अंदर का जो प्रॉब्लम है ये देखिए, यहां पे मैंने एग्जाम्पल भी लिख करके दिया हुआ है, यहां पे मैंने एग्जाम्पल भी लिख करके दिया हुआ है, एक छोड़ के दो एग्जाम्पल दिए हुए हैं। ये एज इट इज आपके मॉड्यूल से लिया हुआ है, ये एज इट इज आपके मॉड्यूल से लिया हुआ है, राइट। ये तो इनफैक्ट आप सेल्फी देख लीजिए, Amendment ही बहुत छोटा है ये वाला क्वेश्चन, इनफैक्ट आप सेल्फी देख लीजिएगा, क्वेश्चन ही Amendment ही बहुत छोटा है। सेक्शन 44 AB आपको याद दिलाता हूं, सेक्शन 44 AB आपको मैं याद दिलाता हूं। 44 AB हमें बताता है टैक्स ऑडिट कब कब होना चाहिए। 44 AB हमें बताता है टैक्स ऑडिट कब कब होना चाहिए। आप बिजनेस में हैं, आप प्रोफेशन में हैं और अदर कैटेगरी, ठीक है। अगर आप बिजनेस में हैं, आपका turnover in the previous year अगर एक्सीड कर जाता है 1 करोड़ से तो आपको टैक्स ऑडिट करवाना है। अगर आप प्रोफेशन में हैं और आपका ग्रॉस रिसीट क्या कर जाता है, एक्सीड कर जाता है, ग्रॉस रिसीट एक्सीड कर जाता है 50 लाख से, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको यू नो टैक्स ऑडिट करवा लेनी चाहिए। अगर आप 44 AE के अंदर में हैं और आप लोअर प्रॉफिट डिक्लेयर कर रहे हैं तो आपको टैक्स ऑडिट करवा लेनी चाहिए। अगर आप 44 AD, 44 ADA के अंदर में हैं, आप लोअर प्रॉफिट डिक्लेयर कर रहे हैं, एट द सेम टाइम आपका इनकम एक्सीड कर रहा है बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से, तो आपको टैक्स ऑडिट करवा लेनी चाहिए। कम ऑन, कम अगेन। आपको कब कब टैक्स ऑडिट करवाना चाहिए? अगर आप बिजनेस में हैं, आपका टर्नओवर 1 करोड़ रुपए के ऊपर जा रहा है, आप प्रोफेशन के अंदर में आपकी ग्रॉस रिसीट 50 लाख के ऊपर जा रही है, और अगर आप you know 44 AE that is presumptive income जो गुड ट्रांसपोर्ट एजेंसी वाला है, इसमें सिर्फ आप लोअर इनकम भी डिक्लेयर कर देते हो तो टैक्स ऑडिट करवाना है। Whereas in 44 AD and ADA आप अगर अपना लोअर प्रॉफिट डिक्लेयर करते हो, एट द सेम टाइम आपकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट के ऊपर है तो आपको टैक्स ऑडिट करवाना है। These are the basic criteria.
अगर आपको याद हो तो फाइनेंस एक्ट, फाइनेंस एक्ट 2020 ने कहा था कि हमें 5 करोड़ तक के there will be no tax audit, turnover up to 5 crore भी है तो there will be no tax audit. लेकिन इसके लिए कुछ कंडीशन थी। कंडीशन क्या थी? कंडीशन क्या थी? याद करके देखो कंडीशन क्या थी। अगर आपकी cash receipt does not exceed 5% of total receipt and, and cash payment does not exceed 5% of total payment. अगर आपको याद हो तो एक कंडीशन थी, जनरल रूल, 1 करोड़ के ऊपर अगर आपका, 1 करोड़ रुपए के ऊपर अगर आपका टर्नओवर चले गया आपको टैक्स ऑडिट करवाना है। हालांकि 5 करोड़ तक के टर्नओवर पे आपको टैक्स ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं, 5 करोड़ तक के टर्नओवर पे आपको टैक्स ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं अगर दोनों, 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 दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होती है, that is cash receipt does not exceed 5% of total receipt, cash payment does not exceed 5% of total payment. Yes, finance act 2021 इस 5 करोड़ की भी लिमिट को कर दिया 10 करोड़। 10 करोड़ तक टैक्स ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं, 10 करोड़ रुपए के टर्नओवर तक टैक्स ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं। अगर आपका cash receipt does not exceed 5% of total receipt, cash payment does not exceed 5% of total payment, game over. यानी ये जो 5 करोड़ की लिमिट थी, इस 5 करोड़ की लिमिट को एक्सीड करके 10 करोड़ कर दिया गया है, दैट्स इट, और कोई Amendment नहीं है, बस लिमिट इंक्रीज कर दिया, 10 करोड़ तक के टैक्स ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं, बाकी पूरा प्रोविजन एज इट इज। लिखना चाहे बनाना चाहे प्लीज बना ले।
डन है बच्चा, बहुत शानदार। तो बस इस 5 करोड़ की लिमिट को 10 करोड़ कर दिया, बाकी कुछ नहीं, बाकी सब जीवन में जो चल रहा है जैसा चल रहा है वैसे ही चलेगा। इनफैक्ट ये जो मैंने लिखा है यही आपको एक टेबल में वापस से लिख करके दिया है। इस टेबल को सेल्फ रीड मार देना जीवन के अंदर में, इस टेबल को सेल्फ रीड मार देना टेबल के अंदर में, और इसी के ऊपर Amendment बेस्ड क्वेश्चन भी है, तो ये Amendment बेस्ड क्वेश्चन भी एक बार देख लेना। बहुत ईजी क्वेश्चन है, कुछ अलग नहीं है, तो आराम से देख लोगे तो काम हो जाएगा। यस, एक Amendment जो बड़ा छोटा Amendment है, इसको मैं चाहता हूं प्लीज आप हाथ से लिख लें। पेज नंबर 11 में स्पेस भी दिया है। That amendment belongs to section 44 ADA, that amendment belongs to section 44 ADA। बहुत छोटा Amendment अगेन। 44 ADA किसके लिए था याद होगा तो प्रिजम्पटिव इनकम फॉर प्रोफेशनल्स था, याद है, राइट? अगर आपको याद हो तो ये प्रिजम्पटिव इनकम फॉर प्रोफेशनल्स था, हाँ या ना, हाँ या ना। तो अब इसके अंदर में Amendment क्या आया है भाई साहब? Amendment जो आया है ये बहुत छोटू सा Amendment है, बहुत छोटू सा Amendment है, हालांकि रिलेवेंट आज भी है। यस, रिलेवेंट आज भी है। यहां पे पहले क्या लिखा था? द सेक्शन, ओल्ड प्रोविजन क्या थी? The provision is applicable to an assessee. यहां पे सिर्फ पहले वर्ड लिखा था the provision is applicable to assessee. Who is assessee ये बताया नहीं था। फाइनेंस एक्ट 2021 ने कह दिया this section is applicable, this section is applicable to individual as well as firm, not LLP. मतलब पहले कोई भी असेसी आता था 44 एडीए का बेनिफिट ले लेता था, कोई भी असेसी आता था 44 एडीए का बेनिफिट मिलता था। फाइनेंस एक्ट 2021 ने लिख दिया this benefit is available only for individual and firm, that too not LLP, that too not LLP. Further they should be resident in India. मतलब नॉन रेसिडेंट इस सेक्शन का बेनिफिट नहीं ले पाएगा, only individual and firm, LLP भी नहीं ले पाएंगे, only individual and firm who are resident in India. खत्म काम।
यही Amendment आया है, प्लीज चेक। तो पीजीबीपी के अंदर में ये एक और Amendment आया है। पहले यहां पे लिखा था any assessee can take benefit, अब क्लियर कट लिख दिया individual firm not a LLP that too resident in India, खत्म काम। Is that done? That's it. तो चेक करिए साहब, we have done with basic tax calculation, exemption and PGBP. Done है बेटा। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। नेक्स्ट टॉपिक हमारा आता है, let's take why not income from other sources. Income from other sources उठा लेते हैं क्योंकि उसका ऑलरेडी एक Amendment पड़ा हुआ है, बचा हुआ Amendment पढ़ के खत्म करते हैं। तो आइए इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज उठाते हैं। So income from other sources अगर देखा जाए पेज नंबर 28 पे, सभी लोग मेरे साथ फटाफट अगर हम देखें इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज का हमने ऑलरेडी एक Amendment पढ़ लिया है 56 टू 10 के अंदर में जो आया था। इमूवेबल प्रॉपर्टी को आप जो you know inadequate consideration में गिफ्ट लोगे वो 10% की जगह क्या लेना बेटा, 20%। ये वाला Amendment हमने ऑलरेडी देख लिया। अब 56 2 का ही एक और Amendment है जो यहां आपको दिखेगा, non applicability of section 56 to 10। आपको पता ही है 56 टू 10 कहता है कि भैया जनरली गिफ्ट टैक्सेबल है, लेकिन एट द सेम टाइम 56 टू 10 में एक एक्सेप्शनल लिस्ट भी दी है कि कुछ गिफ्ट टैक्सेबल नहीं है, जिनमें हमने देखा gift receive from relative, gift received on the occasion of marriage, gift receive from inheritance, on the death of donor, university etcetera. यहां पे यहां पे एक और चीज थी, gift receive from a trust registered under 12A और 12AA। अब आपको तो पता है इस साल से एक Amendment आ चुका है, टेक्निकली वो Amendment पिछले साल का था, लागू इस साल से हुआ है, that trust now need to be registered under 12AB। तो अब 12AB के रजिस्टर्ड वाले ट्रस्ट से भी अगर कोई you know gift received होता है तो ये भी एग्जाम्प्ट होना चाहिए। बस वही Amendment आया है। 12A और 12AB, 12A और 12AA ऑलरेडी लिखा हुआ था, बस यहाँ पे 12AB भी ऐड कर दिया क्योंकि अब ट्रस्ट 12AB में रजिस्टर्ड होगा। तो बस वही चीज की है। अगर कोई Amendment यहां आया है, पहला Amendment आपको यहां देखने को मिलेगा कि भैया अगर कोई क्या हुआ है बेटा, ट्रस्ट से गिफ्ट रिसीव्ड हुआ है, ऐसा ट्रस्ट जो 12AB के अंदर में रजिस्टर्ड है, ये इनकम या ये गिफ्ट एग्जाम्प्ट है। पहला Amendment हुआ यहां। 56 टू 10 की लिस्ट में दूसरा Amendment हुआ यहां। There are certain transactions which are not regarded as transfer.
देने वाले के हाथ में ट्रांसफर नहीं माना जाता। At the same time receiver के हाथ में ये गिफ्ट भी नहीं माना जाता। 56 टू 10, यानी जब भी हम सेक्शन 47 को पढ़ते हैं इसमें के रेलेवेंट क्लॉजेस हम 56 टू 10 के साथ साथ में पढ़ते हैं। यस, तो कुछ ट्रांजैक्शन ऐसे हैं सेक्शन 47 के जिनको ट्रांसफर नहीं माना जाता, जिनको ट्रांसफर नहीं माना जाता in the hands of giver. At the same time ये रिसीवर के हाथ में गिफ्ट टैक्सेबल भी नहीं होता। और ऐसे एक सारे ट्रांजैक्शन की लिस्ट लिखी हुई है सेक्शन 47 1, 4, 5, 6, 6 ए एटसेट्रा। इसी लिस्ट के अंदर में तीन सेक्शन और ऐड हुए हैं, 47 7 A C, 7 A D, 7 A E, 7 F। ये चार और सबसेक्शन क्या किए गए हैं, ऐड किए गए हैं। ये चार और सबसेक्शन ऐड किए गए हैं। अब देने वाले के हाथ में ये कैपिटल गेन टैक्सेबिलिटी अराइज नहीं होगी। At the same time in subsections के अंदर में दिए हुए ट्रांजैक्शंस के अंदर में रिसीवर के हाथ में भी टैक्सेबिलिटी अराइज नहीं होगी। हालांकि अभी इन सबसेक्शंस के अंदर का पार्ट हम लोग नहीं देख रहे, ये सारे सबसेक्शंस मैंने ऑलरेडी कवर करके रखे हुए हैं। कहां कवर करके रखे हुए हैं? कैपिटल गेन। तो बस इतना सा लिख के रख दीजिए, refer capital gain, game over. तो 56 टू 10 के अंदर में एक्सेप्शनल लिस्ट के अंदर में दो Amendment आए हैं। पहला Amendment आया है कि भैया अगर अब गिफ्ट रिसीव्ड हुआ है from a trust registered under 12 A B, तो ये गिफ्ट क्या हो जाएगा बेटा, एग्जाम्प्ट हो जाएगा। एट द सेम टाइम इन्हीं ट्रांजैक्शन सेक्शन 47 के इन ट्रांजैक्शंस के अंदर में रिसीव्ड हुआ है तो ये अमाउंट भी टैक्सेबल नहीं है एज गिफ्ट। बाकी पूरी लिस्ट एज इट इज थी, वो पूरी लिस्ट एज इट इज ही एप्लीकेबल है। चेक कर लीजिए। इनमें से अगर मैं बात कहूं, ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है। इनमें से अगर मैं बात करूं, ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, बाकी जो दूसरा वाला पार्ट है ये इंपॉर्टेंट नहीं है। डन है प्रभु? चलिए, तो यहां पे हमारा इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस के भी Amendment खत्म होते हैं। दो ही Amendment थे, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस के भी Amendment हमारे खत्म होते हैं। हम वापस आ गए भैया यहां पे। चलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। नेक्स्ट टॉपिक का Amendment चलिए उठाते हैं MAT, minimum alternate tax, alternate minimum tax. MAT उठाते हैं पेज नंबर 40। यस, मैट। चलिए फटाफट रिकॉल करते हैं। मैट का प्रोविजन क्या था? मिनिमम ऑल्टरनेट टैक्स 115 जेबी के अंदर में लिखा था। 115 जेबी के अंदर में क्या Amendment होते थे पहले याद दिला दूं। 115 जेबी कहता था अगर आपका book profit 15% of book profit exceed income tax payable then MAT is applicable. Book profit will be treated as total income, MAT will be applicable. अगर यूनिट मेरा आईएफएससी में सिचुएटेड हो तो 9% लेना है इंस्टेड ऑफ 15%, यस और नो। वही एएमटी के लिए 18.5% लेते हैं हम एडजस्टेड टोटल इनकम का, बाकी सब सेम है। बुक प्रॉफिट निकाला जाता है एज पर एक्सप्लेनेशन 1 ऑफ 115 जेबी।
115 जेबी के एक्सप्लेनेशन के हिसाब से बुक प्रॉफिट निकाला जाता है। कुछ आइटम ऐड, कुछ आइटम लेस किए जाते हैं। अगर आपको याद हो अराउंड 14 आइटम ऐड किए जाते हैं और 9 आइटम लेस किए जाते हैं। याद है मालिक आपको? 14 आइटम ऐड किए जाते हैं और 9 आइटम लेस किए जाते हैं, राइट। इन आइटम के एडिशन और डिलीशन में एक आइटम है जहां पे Amendment हुआ है, बस एक आइटम है जहां पे Amendment हुआ है, बाकी सब ओके है। इधर आइए, इधर आइए, छोटा सा Amendment है। Amount of expenditure related to income accruing from foreign company. The amount or amount of expenditure related to the income accruing to the assessee being a foreign company from capital gain, interest, dividend, royalty or fees for technical services chargeable at special rate under 115A. ये कंसेप्ट को हम जोड़ते हैं एनआर टैक्सेशन से। वैसे मैं आपको बता दूं एनआर टैक्सेशन से हम इस पॉइंट को जोड़ते हैं। नॉन रेसिडेंट के हाथ में royalty, interest, fees for technical services, section 115, section 115 A के तहत इनका टैक्स रेट है 10%। इनको special rate of tax provide किया गया है। So non resident foreign company, non resident foreign companies जो है, इनको अगर कोई इंटरेस्ट इनकम आती है, रॉयल्टी इनकम आती है, फीस फॉर टेक्निकल सर्विसेज आती है या कैपिटल गेन आता है, where section 115 A applies, special rate applies होते हैं, तो इनके ऊपर जो टैक्स रेट था ये ऑलरेडी 10% है। अब आप बताइए, अगर इनके ऊपर मैट लगा देते तो जो इनकम 10% पे टैक्सेबल है वो 15% पे टैक्सेबल हो जाती। जो इनकम 10% पे टैक्सेबल है एज पर सेक्शन 115 ए वो 20 सॉरी 15% पे टैक्सेबिलिटी पे आ जाती है एज पर मैट। तो इसके लिए क्या किया गया था, इसके लिए क्या किया गया था, मैट में से इन इनकम को क्या किया गया था, रिड्यूस किया था। रिड्यूस वाले पॉइंट में आपको दिखता था, ऐड वाले पॉइंट में भी दिखता था और रिड्यूस वाले पॉइंट में भी दिखता था। अगर आपको याद हो, इन इनकम से रिलेटेड एक्सपेंडिचर अलाउड नहीं थे, ये ऐड वाले आइटम में दिखता था और यही लेस वाले आइटम में भी दिखता था। ये कॉमन पॉइंट था जो ऐड में भी दिखता था, लेस में भी दिखता था वाइल कंप्यूटिंग बुक प्रॉफिट। अब ऐसा क्यों होता था? हम इन इनकम को, इस इनकम से रिलेटेड एक्सपेंडिचर अलाउड नहीं और ये इनकम को हम बुक प्रॉफिट कंप्यूट करते हुए माइनस करते थे। इन इनकम से रिलेटेड एक्सपेंडिचर अलाउड नहीं और इस इनकम को हम बुक प्रॉफिट कंप्यूट करते हुए माइनस करते थे। कौन सी इनकम? जो फॉरेन कंपनी को आई है कैपिटल गेन से, इंटरेस्ट से, रॉयल्टी या एफटीएस से। हम इससे रिलेटेड खर्चों को एड बैक कर देते थे बुक प्रॉफिट कंप्यूट करते वक्त और इससे आने वाली इनकम को लेस करते थे जब हम लोग बुक प्रॉफिट कंप्यूट किया करते थे। याद आ रहा है मालिक आपको? याद आ रहा है? नहीं याद आ रहा तो प्लीज एक बार बुक प्रॉफिट को देख लेना, प्लीज एक बार बुक प्रॉफिट का कंप्यूटेशन देख लेना। 14 आइटम लेस होते हैं और 9 आइटम करीब, सॉरी 14 आइटम ऐड होते हैं, 9 आइटम करीब लेस होते हैं। जो 14 आइटम ऐड होते हैं इनमें होता है एक amount expenditure related to, expenditure related to income under the nature of capital gain, royalty, fees for technical services which are chargeable under 115A। इससे रिलेटेड एक्सपेंसेस अलाउड होते हैं। अब इसमें Amendment क्या आया है? इसमें Amendment आया है वर्ड डिविडेंड।
इसमें Amendment आया है वर्ड डिविडेंड, ऐड में भी एक वर्ड ऐड हुआ है डिविडेंड, लेस में भी एक वर्ड ऐड हुआ है डिविडेंड, क्योंकि डिविडेंड पे भी special rate of tax provide कर दिया गया है, डिविडेंड पे भी special rate of tax provide कर दिया गया है जो 115 ए में लिखा हुआ है। तो अब तक के क्या होता था, इंटरेस्ट, कैपिटल गेन, रॉयल्टी और एफटीएस, जिनके ऊपर स्पेशल रेट एप्लीकेबल है, इनके ऊपर मैट एप्लीकेबल नहीं होता था। ऐसी इनकम को हम बुक प्रॉफिट कंप्यूट करते वक्त लेस कर देते थे। अब अगर इस फॉरेन कंपनी को डिविडेंड भी आया है जो स्पेशल रेट ऑफ टैक्स पे एप्लीकेबल है, जिन पे 115 ए वाला, ये डिविडेंड भी अब आप क्या करोगे, लेस। कुल मिला के जमा खर्च ये है कि now capital gain, interest, dividend, royalty और एफटीएस, ऐसी इनकम जो 115 ए के अंदर में टैक्सेबल है, इससे रिलेटेड खर्चे जो होंगे आप बुक प्रॉफिट में ऐड कर दोगे। ये इनकम अगर आपको पीएनएल में क्रेडिटेड दिख रही होगी तो लेस कर दोगे वाइल कंप्यूटिंग बुक प्रॉफिट। बस इतना सा Amendment हुआ है, गेम ओवर। तो यहां पे सिर्फ एक और चीज आ गई है, अब तक यहां पे capital gain, interest, dividend, sorry royalty और एफटीएस था, इसमें डिविडेंड भी ऐड हो गया है। तो इससे रिलेटेड खर्चे एड बैक कर देना, इससे रिलेटेड इनकम रिड्यूस होगी। यहां पे हम एक्सपेंडिचर की बात कर रहे हैं, यहां पे हम इनकम की बात कर रहे हैं। तो इससे रिलेटेड खर्चे बुक प्रॉफिट कंप्यूट करते वक्त एड बैक करना, इससे related income. So foreign company को अगर कोई डिविडेंड इनकम आ रही होगी जो 115 ए में एप्लीकेबल है, उसको बुक प्रॉफिट कंप्यूट करते वक्त लेस कर देना। यस, तो उन्होंने Amendment किया है, बहुत छोटा सा Amendment है, सिर्फ डिविडेंड वर्ड ऐड हुआ है, बाकी कुछ नहीं, सिर्फ डिविडेंड वर्ड ऐड हुआ है, बाकी कुछ नहीं। और इनफैक्ट डीटीडब्ल्यू में इसको बेनिफिट मिल जाता था तो इसके ऊपर ज्यादा टैक्स रेट लग जाता था, अगर हम इस पे मैट लगा देते तो उसको वहां से निकाल के खत्म किया। सिंपल है प्रभु। इसी बहाने आपका एक और टॉपिक खत्म होता है, मिनिमम ऑल्टरनेट टैक्स। चलिए नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर चलता हूं मैं, डिडक्शन। कोई जरूरत नहीं है मालिक हम लोगों को एकदम लाइन से जाने की, आप बिल्कुल सही जा रहे हो और मैं आपको जानबूझ करके एक सही ट्रैक पे लेकर के जा रहा हूं। डिडक्शंस के ऊपर आते हैं, पेज नंबर 33, डिडक्शंस के ऊपर आते हैं, page number 33। Deductions are very important while computing total income. Gross total income में से आप डिडक्शन माइनस करोगे तभी जाकर के आपका टोटल इनकम बनता है, से यस, तभी जाके आपका टोटल इनकम बनता है, से यस। अब डिडक्शंस के कई सेक्शंस के अंदर में Amendment आया है, कुछ इंपॉर्टेंट कुछ बहुत इंपॉर्टेंट। सबसे पहला Amendment आया है 80EEA के अंदर में। याद दिलाता हूं 80EEA का Amendment क्या था। 80EEA क्या करता था? Interest on loan taken for acquisition of residential house property. अगर असेसी का रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी है, अगर असेसी का रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी है जिसका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 45 लाख रुपीस से ऊपर नहीं जा रहा है, राइट। ये घर उसका ओनली रेसिडेंशियल हाउस है एंड ये लोन नाइनटीन, 2019 से 2021 के बीच में अप्रूव हुआ होगा, तो आपको एडिशनल बेनिफिट मिलता था 1,50,000 रुपीस तक का। ये 1,50,000 was over and about 2 lakh which is available under section 24B in case of self occupied property. मतलब एक रेसिडेंशियल हाउस के लिए आपको 2 लाख रुपए तक का benefit, up to 2 lakh rupees तक का बेनिफिट 24 के अंदर में तो मिलता ही था, 24B के अंदर में। अगर तीन कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती तो यहां पे 1,50,000 का एडिशनल बेनिफिट मिलता। तीन कंडीशन, ये आपका इकलौता घर होना चाहिए, दूसरा जो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है वो 45 लाख से ऊपर नहीं होनी चाहिए, और आपका लोन सैंक्शन 2019 से 2021 के बीच में होना चाहिए। ये तीन कंडीशन अगर सेटिस्फाई होती तो एक्चुअल इंटरेस्ट और 1,50,000 विच एवर इज लोअर का बेनिफिट मिलता। सिंस हाउसिंग सेक्टर को बूम करवाना था, at the same time banking को भी बूम करवाना था, ये 2019 को इंक्रीज करके 2021 कर दिया, सॉरी 2022 कर दिया। सो, जहां पहले आपका 2019 से 2021 हुआ करता था, अब ये 2021 के जगह 2022 हो गया, खत्म काम। बस ये Amendment आया है। 2021 was the last date over here. इस डेट को एक्सटेंड करके 31 मार्च 2022 कर दिया। मतलब अगर लोन 2019 से 2022 के बीच में भी अप्रूव हुआ होगा तो 80EEA का बेनिफिट मिलेगा। चेक कीजिएगा, if assessee is individual who has taken a loan for acquisition of a residential house property from any financial institution, the interest payable on such loan would qualify for deduction. Condition क्या थी? Stamp duty value of the property should be less than 45 lakh. Individual should not own any residential house as on the date of sanction of loan. Individual is not eligible for 80EE, ऐसा ही एक सेक्शन 80EE भी हुआ करता था। And the loan should be sanctioned between 2019 to 2021. इस 2021 को कैंसिल करके 2022 ला दिया गया। दैट्स इट, खत्म काम। The benefit of deduction under this section would be available from assessment year 2021 and subsequent assessment year till the repayment of loan continues. तो इस सेक्शन का बेनिफिट मिलते जाएगा जब तक कि आपका लोन कंटिन्यू हो रहा है। मैक्सिमम डिडक्शन अवेलेबल कितना था? 1,50,000 रुपीस तक का। The deduction is over and above section 24B. The deduction is over and above section 24B. तो 24B में जो आपको 2 लाख रुपए तक का बेनिफिट मिलता था वो आपको मिलेगा ही मिलेगा। यहां एडिशनली आपको 1,50,000 तक का बेनिफिट मिलता है। यस, चलिए, 80EEA was the first amendment. 80EEA was the first amendment. Wait, Come directly to 80LA, मैं इसको सेकंड Amendment देता हूं। Come directly to 80LA. 80LA अगर आपको याद होगा तो ऑफशोर बैंकिंग यूनिट्स को क्या मिलता था, बेनिफिट मिलता था under the income tax act under section 80LA। अब ये बेनिफिट आईएफएससी को भी एक्सटेंड किया गया है, ये बेनिफिट आईएफएससी को भी क्या किया गया है, एक्सटेंड किया गया है। सो अगर कोई यूनिट होगा शेड्यूल्ड बैंक का जो ऑपरेट कर रहा होगा offshore banking unit in SEZ, या कोई बैंक है जो ऑपरेट कर रहा है एसईजेड में, या फिर कोई यूनिट है इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर का जो ऑपरेट कर रहा है आईएफएससी के अंदर में, तो बस आपको क्या मिलेगा मालिक, बेनिफिट मिलेगा under section 80LA। This section is applicable to a scheduled bank having offshore banking unit in SEZ or a bank incorporated under the law of a country outside India having offshore banking unit in SEZ or a unit of IFSC. The deduction will be allowed on account of following income included in gross total income: income from an offshore banking unit in SEZ, income from a business covered under the Banking Regulation Act, or income from any unit of IFSC from which business has been approved for setting up in such center in an SEZ, or income arising from transfer of an asset being an aircraft or helicopter or an engine of an aircraft or helicopter which was leased by a unit of an IFSC, which was leased by a unit of an IFSC and has commenced the operation before 2024. ये वाला पार्ट ना मैं आपको एनआर टैक्सेशन में फिर से पढ़ाऊंगा, सिर्फ ये ऑपरेशन ऑफ एयरक्राफ्ट वाला पॉइंट। तो भैया देखिए, अगर आपका कोई ऑफशोर बैंकिंग यूनिट है या बैंकिंग यूनिट है जो एसईजेड में ऑपरेट कर रहा है या एक यूनिट है आईएफएससी का, राइट, इसको क्या प्रोवाइड किया गया है, डिडक्शन प्रोवाइड किया गया है अंडर सेक्शन 80LA। सर जो बैंकिंग यूनिट्स है इनको 100% of the profit for first 5 years, 50% profit for the next 5 years का डिडक्शन मिला है। 100% of such income for first 5 years and 50% of such income for next 5 years का बेनिफिट मिला है। यही अगर कोई यूनिट है जो आईएफएससी में ऑपरेट कर रहा है, 100% of the profit for 10 years out of 15 years का बेनिफिट मिला है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है तो ये याद रखना है। अगर कोई यूनिट है जो आईएफएससी में ऑपरेट कर रहा है, पहले 10 साल या any 10 year out of 15 years आपको 100% ऑफ सच इनकम का बेनिफिट है। कौन सी इनकम? जो ऑफशोर बैंकिंग से आ रही है या किसी यूनिट को कोई इनकम आ रही है फ्रॉम आईएफएससी या फिर कोई लीजिंग ऑफ एयरक्राफ्ट से कोई इनकम आ रही है, तो ये इनकम पहले 10 साल 100% अलाउड एज डिडक्शन।
पहले 10 साल 100% अलाउड एज डिडक्शन। कुछ कंडीशन है, आपको एक रिपोर्ट सर्टिफाई करवाना पड़ता है charteredaccountant से, right, and at the same time आपको कॉपी ऑफ रजिस्ट्रेशन देना पड़ता है आईएफएससी का भी। तो यहाँ पे एक और Amendment आया है, अब आपको अपने रिटर्न के साथ, अपने रिटर्न के साथ कॉपी ऑफ परमिशन भी अटैच करनी पड़ेगी। अपने रिटर्न के साथ, अपने रिटर्न के साथ कॉपी ऑफ परमिशन भी अटैच करनी पड़ेगी। So that's not a big deal. सिर्फ आपको ये याद रखना है, अगर कोई यूनिट है आईएफएससी के अंदर में जिसको इनकम अराइज हो रही है from transfer of an asset being aircraft, helicopter और इंजन ऑफ एयरक्राफ्ट और helicopter by way of a lease from a unit in IFSC, पहले 10 साल 100% प्रॉफिट का आपको क्या मिलेगा, डिडक्शन मिलेगा। बैंकिंग के लिए ये सेक्शन पहले भी एग्जिस्ट करता था, तो कोई नया पॉइंट नहीं है इसके अंदर में। बैंकिंग के लिए पहले भी एग्जिस्ट करता था। ये leasing of you know aircraft वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ये देखेंगे हम एनआर टैक्सेशन में फिर से। डन बेटा, चलिए। अच्छा जी सर, सिर्फ एक पॉइंट समझिए, I don't know, शायद पीडीएफ मर्जिंग के टाइम पे ये इशू आया है। ये जो है ना, दिस इज 80 IAC से रिलेटेड, तो ये जो पार्ट है स्पेसिफिकली, ये जो पार्ट है ये 80 IAC से रिलेटेड है, तो इसको आप अलग से बॉक्स में डाल दीजिए। ये शायद पीडीएफ मर्जिंग के टाइम पे ऊपर चला गया है, ये यहाँ होना चाहिए, मीनिंग ऑफ एलिजिबल स्टार्टअप्स के पास में होना चाहिए ये। तो ये इतना सा करेक्शन आप प्लीज मेरे लिए कर दीजिए। Next section is 80 IAC new startups from 2019 मालिक 2019 से स्टार्टअप्स को अलग-अलग प्रकार के बेनिफिट्स दिए जा रहे हैं। उनमें ये भी एक है, उनमें ये भी एक है कि 100% of the profit for any 3 years out of 10 years आपको क्या दिया गया है, डिडक्शन दिया गया है, वो भी एलिजिबल स्टार्टअप्स के लिए। अब Amendment क्या आया है, एलिजिबल स्टार्टअप की डेफिनेशन में Amendment आया है, एलिजिबल स्टार्टअप की डेफिनेशन में Amendment आया है। एलिजिबल स्टार्टअप की डेफिनेशन में जहां पे लास्ट ईयर 2021 लिखा था वहां पे 2022 कर दिया गया है, यह Amendment है। जहां पे 2021 लिखा था मालिक, वहां पे 2022 कर दिया गया है, यह Amendment है। बाकी सेक्शन जैसा ऑपरेट कर रहा था वैसे ही ऑपरेट कर रहा है, कोई नया चेंज नहीं है। फिर भी हम सेक्शन को रिकॉल कर लेते हैं। Tax incentive for new startups 80 IAC।
Provides incentive to startup in order to aid their growth in the earlier phase. Accordingly, a deduction of 100% of the profit and gains derived by the eligible startup from eligible business for any 3 years out of 10 years beginning from the year in which startup is incorporated. 3 years के लिए out of 10 years आपको ये बेनिफिट मिलेगा। ये जो 10 years कहाँ से काउंट होंगे? इनकॉर्पोरेशन से 10 years काउंट होंगे। हालांकि कोई भी 3 कॉन्जिक्यूटिव इयर्स का आपको क्या मिलेगा? बेनिफिट मिलेगा। That 200% on profit and gains derive from eligible business. ठीक है सर, सबसे पहले समझते हैं ये बेनिफिट किसको मिलेगा। एलिजिबल स्टार्टअप्स को मिलेगा। ये बेनिफिट किसको मिलेगा? एलिजिबल स्टार्टअप्स को मिलेगा। एलिजिबल स्टार्टअप्स मतलब क्या? एक कंपनी या एलएलपी जो एलिजिबल बिजनेस में एंगेज है, 2016 से 2022 के बीच में इनकॉर्पोरेट हुई है। यहां Amendment है, यहां 2021 लिखा था, यहां पे 2022 हो चुका है। The turnover of such company और LLP is less than 100 crore in the previous year and it holds a certificate of eligible business from the notified IMBC. Eligible business मतलब क्या होता है? Business carried on by eligible startup engaged in innovation, development, improvement of product or process, a scalable business model with high potential of employment generation and wealth creation. It should be a new startup which has been approved by ministry, IMBC. IMBC. Yes, कितना डिडक्शन मिलेगा? कितना डिडक्शन मिलेगा? 100% ऑफ द प्रॉफिट. जितना भी प्रॉफिट आ रहा है एलिजिबल स्टार्टअप्स को, any 3 years out of 10 years deduction मिलेगा। Amendment क्या आया है? 2021 के जगह 2022 हो गया। That's it. Yes, चलिए। सो, क्या ये रेलेवेंट है? मेरे हिसाब से एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रेलेवेंट नहीं है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में मैंने 80LA को ऑलरेडी इंपॉर्टेंट मार्क करवा दिया। 80IAC इतना रेलेवेंट नहीं लगता, सिर्फ डेट का चेंज है, बाकी कुछ नहीं। अनदर Amendment इन 80IBA। 80IBA क्या था मैं आपको बता देता हूं। हाउसिंग प्रोजेक्ट्स, जो हाउसिंग प्रोजेक्ट्स थे जो कुछ क्राइटेरियाज को मीट कर रहे थे in with respect to you know square feets and all, इनके लिए डिडक्शन दिया गया था 100% ऑफ द प्रॉफिट का on from that housing projects. यहां पे भी लास्ट डेट 2021 थी, इस डेट को भी 2022 कर दिया गया है, यही Amendment है। Deduction in respect of profit and gains from housing project और rental housing projects, affordable housing sectors, Deduction is 100% of the profit and gains derived from such business is allowed as deduction. यहां एक और Amendment आया है, 100% of the profit derived from business of developing and building renting housing project allowed as deduction. पहले यहां पे ये डिडक्शन सिर्फ हाउसिंग प्रोजेक्ट्स के लिए था, अब रेंटल हाउसिंग प्रोजेक्ट्स के लिए भी है। तो यहां पे दो Amendment है। पहला, यह बेनिफिट सिर्फ किसके लिए अवेलेबल था? हाउसिंग प्रोजेक्ट्स के लिए अवेलेबल था। अब ये रेंटल हाउसिंग प्रोजेक्ट्स के लिए भी है। कंडीशंस क्या है फुलफिल करने की? The project is approved between 2016 to 2022। यहां पे भी 21 था, यहां पे भी 22 कर दिया। The project is completed within 5 years from the date of approval by competent authority. जब भी ये हाउसिंग प्रोजेक्ट चालू हुआ 5 साल के अंदर में ये कंप्लीट हो जाना चाहिए। ये तो ओल्ड ही कंडीशन थी। Yes, the carpet area of the shops and other commercial establishment including the housing project does not exceed 3% of the carpet area. जो कमर्शियल एरिया है should not exceed 3% of the carpet area. ये भी कंडीशन पहले भी एग्जिस्ट कर रही थी। तो यहाँ पे कुछ नया नहीं हुआ, दो चीजें नहीं आई हैं, दो चीजें नहीं आई हैं। पहला 2021 की जगह 2022 हुआ, ये दोनों सेक्शन में एक साथ हुआ है, 80 I A C, 80 I B A दोनों सेक्शन में एक साथ हुआ है। आई बी ए में एक और चीज आई है, रेंटल हाउसिंग प्रोजेक्ट्स। एक बार इसे रीड कर लीजिए, एक बार इसे रीड कर लीजिए। जाहिर सी बात है आपके मन में एक सवाल उठना चाहिए, सर ये रेंटल हाउसिंग प्रोजेक्ट नाम की चीज क्या है? ये रेंटल हाउसिंग प्रोजेक्ट नाम की चीज क्या है? ये टेक्निकली एग्जिस्टिंग सरकार का एक बेहतरीन, भाई साहब बेहतरीन कॉन्सेप्ट है। समझिए ये रेंटल हाउसिंग प्रोजेक्ट्स क्या प्रोजेक्ट्स होते हैं।
रेंटल हाउसिंग प्रोजेक्ट्स, ये क्या प्रोजेक्ट्स होते हैं, ठीक है। अब देखिए कोविड वाले सिचुएशन के अंदर में क्या हुआ, कोविड वाले सिचुएशन के बाद या कोविड वाले सिचुएशन से पहले भी वर्कर्स जो होते थे ये स्लम्स में रहते थे बड़ी बड़ी सिटी में, जैसे मुंबई हो गया या ऐसे अन्य बड़े शहर हो गए, दिल्ली हो गया, बैंगलोर हो गया, चेन्नई हो गया, हैदराबाद हो गया, पुणे हो गया। तो कई वर्कर्स जो यहाँ पे काम ढूंढते हुए आते थे ये स्लम एरिया डेवलप कर देते थे, क्योंकि इनके पास पैसे तो होते नहीं थे कि प्रॉपर्टी खरीदे, राइट। मैं एक मार्जिनलाइज्ड पीपल की बात कर रहा हूं, इनके पास you know पैसे तो होते नहीं थे घर खरीदने के लिए। ऐसे केस में सरकार ने you know एक स्कीम लगाई, प्रधानमंत्री आवास योजना। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत इन्होंने बोला कि भैया देखो, अब तक हम क्या करते आए, स्लम वालों को घर देते आए, स्लम वालों को घर देते आए, बट वो कहीं ना कहीं उसे किराए पे चढ़ा देते। नायक मूवी तो हम सबने देखी होगी, कहीं ना कहीं उसे किराए पे चढ़ा देते और एक और झोपड़ा बना लेते। बोले अभी काम ही बंद कर दो। रादर रादर प्रधानमंत्री आवास योजना ने public private partnership wherein government will be a partner to private builders, बराबर है, और इनके साथ बिल्डिंग्स डेवलप करेंगे, और ये बिल्डिंग्स के अंदर में क्या प्रोवाइड किए जाएंगे, हाउस प्रोवाइड किए जाएंगे एट अफोर्डेबल रेंटल्स। वैसे भी आप स्लम में जो जाते हैं, ये लोग जहां पे स्लम में जाकर के रेंट पे करते थे, इससे बेहतर काम ये है कि आप प्रधानमंत्री आवास योजना के साथ और जो कुछ बिल्डर्स ने मिलकर के पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की है गवर्नमेंट के साथ, इसके तहत बिल्डर क्या करेगा, बिल्डिंग्स बनाएगा और इसे अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम के अंदर में क्या करेगा, देगा। अगर ये अफोर्डेबल हाउसिंग, अफोर्डेबल रेंटल कहा जाता है, अफोर्डेबल रेंटल स्कीम के तहत अगर ये प्रोवाइड करता है, तो जिस भी असेसी को ये बिल्डिंग बना करके अफोर्डेबल रेंटल प्रोजेक्ट से कोई इनकम आ रहा है, इसकी इनकम को भी हम डिडक्शन देंगे कितना, हंड्रेड परसेंट। मतलब सरकार ने उस बिल्डर को जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में आ रहा है सरकार के साथ, उसको भी डिडक्शन प्रोवाइड किया। एट द सेम टाइम जो व्यक्ति स्लम में रह रहा है उसके स्लम में ना रह करके इन अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम्स के अंदर में रहने का एक मौका मिल जाएगा। सो प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत यह चीज हुई है, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत यह चीज हुई है कि आप अफोर्डेबल रेंटल्स भी करो। मतलब अब तक के जहां पे उनको घर बना के देना था और वो कहीं ना कहीं रेंटल पे रहते थे स्लम एरिया में या अंडर डेवलप्ड एरिया के अंदर में, आज इनके पास एक ऑप्शन है, सरकार की अफोर्डेबल रेंटल हाउसिंग स्कीम्स के अंदर में चले जाओ और सरकार की इस रेंटल हाउसिंग स्कीम्स के अंदर में जाने का इनको फायदा ये हो जाएगा कि इनको एक अच्छी जगह रहने का मौका मिलेगा, पानी और अदर सुविधा भी मिलेगी। At the same time builder को क्या फायदा, बिल्डर को जो रेंटल इनकम आ रही है ये इनकम का डिडक्शन मिल जाएगा अंडर सेक्शन 80 IBA। सो 80 IBA के अंदर में अब दो तरीके की इनकम डिडक्शन के लिए एलिजिबल हो गई। एक जो आप प्रॉफिट कमा रहे हो अफोर्डेबल हाउसिंग्स बना करके। दूसरा, इनफैक्ट अफोर्डेबल हाउसिंग से न लेकर के रेंटल हाउसिंग प्रोजेक्ट से भी आपने इनकम जनरेट की है तो आपको 100% डिडक्शन मिलेगा, राइट। सो अब बिल्डर को दो तरीके के डिडक्शन मिलेंगे 80IBA के अंदर में। मुझे लगता है ये इंपॉर्टेंट है, इसका जो रेंटल वाला ऑब्जेक्ट है वो वाला पार्ट ये बनाना है तो आप देख सकते हैं। सो प्रधानमंत्री आवास योजना प्लस पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत बिल्डर क्या करता है, assessee who is a builder, ये अफोर्डेबल हाउस बनाता है और इससे अफोर्डेबल रेंटल्स कलेक्ट करता है। ये जो रेंटल ये कलेक्ट कर रहा है इसका डिडक्शन 80IBA के अंदर में मिलेगा। Apart from affordable housing, affordable housing बेच के जो इनकम आता है वो तो 80IB के अंदर आएगा ही, अफोर्डेबल रेंटल से भी जो इनकम आ रहा है वो 80IBA के अंदर में डिडक्शन के लिए एलिजिबल होगा। डन है मेरे बच्चा। तो ये Amendment है 80IBA के अंदर में दो Amendment है। पहला यहाँ पे जो डेट थी 21 उसको 22 कर दिया। दूसरा यहाँ पे रेंटल हाउसिंग प्रोजेक्ट्स को भी क्या कर लिया, कवर कर लिया। देखिए साहब, डिडक्शन चैप्टर्स में हूं मैं। पहला Amendment आया 80EEA के अंदर में, दूसरा आया 80IBA के अंदर में, यस, तीसरा आया 80IAC के अंदर में, चौथा आया 80LA के अंदर में। चलिए रिकॉल करते हैं। 80EEA के अंदर में डेट चेंज हुई है, यहां पे सिर्फ डेट रिलेटेड Amendment आया है, यहां पे सिर्फ डेट रिलेटेड Amendment आया है, यहां पे डेट प्लस रेंटल प्रोजेक्ट से आने वाली इनकम को भी डिडक्शन मिलना चालू हो गया है। यहां पे IFSC का लीज ऑफ एयरक्राफ्ट से जो इनकम आ रहा है इसका डिडक्शन आपको मिलना चालू हुआ है। एवरीबॉडी शॉर्ट में अगर लिखना है।
डन प्रभु, बहुत बढ़िया। Just give me a moment. वापस आता हूं मैं डिडक्शंस में। डिडक्शंस में 80G में एक Amendment आया है। मैं आ गया हूं 1 2 3 4 फिफ्थ Amendment पे। ये Amendment आया है 80G में। ये जो Amendment आया है ये 80G में आया है। ये जो टेबल है यहां पे लिख के रखिए, रेफर विथ ट्रस्ट। इसको ट्रस्ट के साथ रीड कीजिएगा। वापस जब हम ट्रस्ट के Amendment पढ़ेंगे, ट्रस्ट के Amendment के बाद इस टेबल पे फिर से आएंगे। हालांकि अभी जो आपको चेक करना है वो है ये एक, ये दो और ये तीन। ये तीन पॉइंट एट्टी जी से रिलेटेड आपको अभी पढ़ना है। समझिए होता क्या है। कोई असेसी है, असेसी क्या करता था, डोनेशन देता था। ये जो डोनेशन होता था ये किसी ना किसी ट्रस्ट और इंस्टीट्यूशन को होता था, यस और नो। तो जो डोनेशन दे रहा है इसको मिल जाता था डिडक्शन अंडर सेक्शन 80G। जो डोनेशन दे रहा है इसको डिडक्शन मिल जाता था अंडर सेक्शन 80G। और जो ट्रस्ट और इंस्टीट्यूशन है इनको इनकम जो होती थी ये इनकम होती थी exempt under section 11 and 12। Trust की जो इनकम होती थी ये इनकम एग्जम्प्ट होती थी अंडर सेक्शन 11 एंड 12। एवरीबॉडी यस और नो। ये कंसेप्ट हम पढ़ते हैं in the chapter called as deduction, ये कंसेप्ट हम पढ़ते हैं in the chapter called as trust. अब अब तक के यहाँ पे कोई सिंपल सी चीज थी, असेसी डोनेशन देता था, रिसीट ले लेता था और ये अपने आईटीआर के अंदर में शो कर देता था मैंने इतना इतना डिडक्शन दिया है, मैंने इतना इतना डोनेशन दिया है तो मुझे ये डिडक्शन मिलना चाहिए। अगर एओ को शक होता तो वो डोनेशन की रिसीट मंगवा लेता और इस डोनेशन की रिसीट से वो फिर डिडक्शन दे देता। लेकिन आप सभी को पता होगा 2020 फाइनेंस एक्ट 2020 ने ट्रस्ट का पूरे लॉ को बदल के रख दिया, ट्रस्ट के पूरे लॉ को बदल के रख दिया, यस और नो। ट्रस्ट के पूरे लॉ को चेंज करके रख दिया।
अब इस नए लॉ के तहत, इस नए लॉ के तहत ट्रस्ट को जो भी व्यक्ति डोनेशन दे रहा है इसको सर्टिफिकेट इशू करना है कि भैया आपने डोनेशन दिया है और ये आपका certificate. At the same time trust को गवर्नमेंट को एक स्टेटमेंट भी देना है, एक स्टेटमेंट भी देना है ऑफ डोनेशन रिसीव्ड। यानी आज अगर 80G का बेनिफिट आपको लेना है तो आपके पास ये सर्टिफिकेट होना जरूरी है जो क्रॉस वेरीफाई किया जाएगा। जैसे ही आप रिटर्न भरेंगे ये return system automatically cross verify करेगा, किससे? स्टेटमेंट से क्रॉस वेरीफाई करेगा। और अगर ये स्टेटमेंट से मैच नहीं हो रहा तो आपका डिडक्शन तब तक के लिए होल्ड पे चला जाता है, आपका डिडक्शन तब तक के लिए होल्ड पे चला जाता है under the new scheme of return processing, right. तो असेसी को पहले डोनेशन देना होता था, वो चुपचाप अपने रिटर्न में क्लेम कर लेता था, उसको मिल जाता था। लेकिन अब गवर्नमेंट को चाहिए ट्रांसपेरेंसी। गवर्नमेंट बोल रहा है भैया जिस ट्रस्ट और इंस्टीट्यूशन को ये डोनेशन मिला है ये सर्टिफिकेट इशू करेगा असेसी को। सो ये हुआ पहला Amendment 80G का कि भैया अब जो भी डोनर है डोनर को सर्टिफिकेट इशू करना है। एट द सेम टाइम जिस ट्रस्ट और इंस्टीट्यूशन को क्या मिला है, डोनेशन मिला है, ये एक स्टेटमेंट सबमिट करेंगे गवर्नमेंट को कि भैया इतना इतना डोनेशन इस इस व्यक्ति के पास से मिला है। और गवर्नमेंट अब क्या करेगी, इस सर्टिफिकेट में जो क्लेम है और असेसी का जो रिटर्न है इसे रिकंसाइल करेगी। जैसे टीडीएस रिकंसाइल किया जाता है, जैसे टीडीएस रिकंसाइल किया जाता है, ठीक उसी तरीके से डोनेशन का भी अब रिकंसिलिएशन होगा और इसी बेसिस पे आपको डिडक्शन मिलेगा। आइए पहले सर्टिफिकेट, द इंस्टीट्यूशन और the fund, page number 36, the institution और fund is also required to furnish to the donor a certificate specifying the amount of donation in the manner containing such particular within such time as may be prescribed. Consequently, explanation 2A to section 80G is inserted to provide that claim of assessee for deduction in respect of any donation made to fund or institution in the return, in the return is allowed on the basis of information relating to the said donation furnished by the institution or fund. अब 80G का deduction is subject to the statement furnished by institution or fund, subject to verification in accordance with the risk management strategy formulated by board from time to time. In short, एक सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। फर्दर, जो फंड और इंस्टीट्यूशन है इसको क्या देना पड़ेगा, एक स्टेटमेंट सबमिट करना पड़ेगा। At present there is no reporting obligation by the exempt entity receiving the donation, receiving the donation. With the advancement of technology, it is now feasible to standardize the process through which one-to-one matching between what is received by exempt entity and what is claimed by assessee can be made. This standardization may be similar to the provision relating to the tax collection and tax deduction. जैसे TDS, TCS का आज रिकंसिलिएशन होता है, ठीक उसी तरीके से डिडक्शन एंड डोनेशन का भी हो सकता है। Therefore, the fund or institution shall prepare such statement for such period as may be prescribed and deliver or cause to deliver to the prescribed income tax authority or to the person authorized by such authority such statement in such form and manner as may be prescribed. The institution or fund can also deliver to the said prescribed authority a correction statement. मान लीजिए इसने डिडक्शन क्लेम कर लिया और इस स्टेटमेंट में इसका नाम ही नहीं था, तो फंड और इंस्टीट्यूशन इस स्टेटमेंट को क्या चेंज कर सकते हैं, क्या अल्टर कर सकते हैं, करेक्शन स्टेटमेंट सबमिट कर सकते हैं। Yes, the institution और fund can also deliver to the state prescribed authority a correction statement for rectification of any mistake और to add, delete और update the information furnished in the statement. समझ में आई बात बेटा? Yes. Where an assessee has claimed and has been allowed any deduction under this section in respect of any amount of donation, the same amount will not be qualified for deduction under any other provision of this act. यहाँ डिडक्शन मिल गया तो इस चीज का कहीं और नहीं मिलने वाला। Donation in kind shall not qualify for deduction. 80G में डोनेशन इन काइंड की कोई जगह नहीं है। No deduction shall be allowed if donation amount exceed 2000 unless it is paid in any mode other than cash. अगर 2000 के ऊपर का डोनेशन दे रहे हो तो ये अदर देन कैश मोड में ही होना चाहिए। ये तीन तो खैर कॉमन पॉइंट थे, ये तो वैसे ही है। 80G का डिडक्शन क्लेम किया जा सकता है, चाहे उसका कोई नेक्सस हो या कोई नेक्सस ना हो। यस, चलिए ये लास्ट पॉइंट है। इनफैक्ट आप इसे कट कर दीजिए, ये एडिशनल पॉइंट है, नॉट रिलेवेंट, Amendment से रिलेटेड नहीं है। चलिए सर, ये एक जो टेबल है, इस टेबल को मैं आपको Amendment ऑफ ट्रस्ट के साथ समझाऊंगा, तब आपको ज्यादा समझ में आएगा। हालांकि ये जो टेबल है ये 80G में भी अवेलेबल है, at the same time trust chapter में भी अवेलेबल है, तो हम इसको वहां समझेंगे। अंडरस्टैंड मालिक? डिडक्शन भी पूरा का पूरा कंप्लीट हो गया, एक बार चेक कर लीजिए। डिडक्शन भी पूरा का पूरा कंप्लीट हो गया, एक बार चेक कर लीजिए। 80G यहाँ पे सर्टिफिकेट वाली बात आई है एंड स्टेटमेंट वाली बात आई है, सर्टिफिकेट और स्टेटमेंट वाली बात आई है, प्लीज चेक।
डन है बच्चा? So sir we have completed with 1 2 4 6 8 and 9. Check. चले बेटा आगे। तो अब चलते हैं फर्दर टॉपिक्स के अंदर में। नेक्स्ट टॉपिक्स अगर हम लोग देखें, नेक्स्ट टॉपिक अगर हम लोग देखें तो मेरे हिसाब से हम उठाते हैं securitisation trust, taxation of securitisation trust उठाते हैं और टैक्सेशन ऑफ इन्वेस्टमेंट फंड भी उठा लेते हैं। ये दोनों टॉपिक छोटे टॉपिक है तो फटाफट इनके Amendment भी आराम से कंप्लीट हो जाएंगे। यस, तो पेज नंबर 40 के ऊपर चलते हैं। पहला टैक्सेशन ऑफ सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट से रिलेटेड है। पहला टैक्सेशन ऑफ सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट से रिलेटेड है। तो भाई साहब क्या आया है ये Amendment सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट से रिलेटेड? यस, इसको एक बार चेक कर लेते हैं, इसको एक बार चेक कर लेते हैं। आप सभी को पता है सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट को अपनी इनकम डिस्ट्रीब्यूट करनी होती है at the end of the year, और जो भी ये अपनी इनकम डिस्ट्रीब्यूट करता है उसका एक क्लासिफिकेशन इसको इसके वेबसाइट पे भी देना होता है। दैट इज एक स्टेटमेंट अपने इन्वेस्टर को देना होता है, क्योंकि सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट की जो इनकम है उसी प्रपोर्शन में इसके इन्वेस्टर्स की भी इनकम मानी जाती है। क्या याद है आपको? सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट की जो इनकम है इसी प्रपोर्शन में इनके इन्वेस्टर की भी इनकम मानी जाती है। अब ये जो स्टेटमेंट देना था इसके लिए कोई टाइम लिमिट लिखी हुई नहीं थी, ये जो स्टेटमेंट देना था इसके लिए कोई टाइम लिमिट लिखी हुई नहीं थी, राइट। अब इसके लिए टाइम लिमिट दे दी गई है। अब इसके लिए क्या कर दी गई है? टाइम लिमिट दे दी गई है। बस सिंपल सा बात है, इसके लिए अब एक टाइम लिमिट दे दी गई है। यही Amendment है। एक नया रूल आया है, रूल 12 सीसी। इसके लिए फॉर्म भी नोटिफाई किए हैं एज वेल एज डेट्स भी नोटिफाई की है। फॉर्म भी नोटिफाई किए हैं एज वेल एज डेट्स भी नोटिफाई की है। तो चलिए आइए देखते हैं। The securitisation trust shall provide the breakup regarding nature and proportion of its income and such other relevant details to the investor and to the prescribed income tax authority. तो इनको ये स्टेटमेंट देना पड़ता है इन्वेस्टर को भी और you know किसको, इनकम टैक्स अथॉरिटी को भी। इससे रिलेटेड एक नया रूल आया है, rule 12 CC, prescribe the period for furnishing the statement containing the details and nature of income. Notification number 107/2016, dates आपको नोटिफाई की है। Rule 12cc provide that the statement of income distributed by securitization trust to investor has to be furnished to principal commissioner.
प्रिंसिपल कमिश्नर को देना है by thirtieth November of the financial year following the previous year during which such income is distributed. जिस साल इनकम डिस्ट्रीब्यूट किया उसके आगे के फाइनेंशियल ईयर में आपको क्या करना है, पीसी और सीआईटी को प्रोवाइड करना है। सो आपने इनकम डिस्ट्रीब्यूट किया होगा अगर प्रीवियस ईयर 21-22 में, तो असेसमेंट ईयर के थर्टीथ नवंबर तक के, thirtieth November of the assessment year तक के आपको प्रिंसिपल कमिश्नर और कमिश्नर को ये स्टेटमेंट प्रोवाइड करना है। हालांकि कमिश्नर से पहले ही आपको इन्वेस्टर को देना है। The statement of income to be distributed shall be furnished to the investor by 30 June of the financial year following the previous year in which income is distributed. यानी सबसे पहले 30 जून को इन्वेस्टर को देना है, 30 जून ऑफ द असेसमेंट ईयर को इन्वेस्टर को देना है और 30 नवंबर आपको किसको देना है, पीसी और कमिश्नर को देना है। इतना सा बस चेंज आया है। At the same time, at the same time आपको फॉर्म बता दूं, फॉर्म भी आया है, इनको देना है फॉर्म नंबर 64E में और इनको देना है फॉर्म नंबर 64F में। फॉर्म नंबर भी आया है और साथ साथ में डेट्स भी आई है। तो पहले इन्वेस्टर को देना है, फिर कमिश्नर को देना है, खत्म। इतना ही Amendment है सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट में। यस और नो? तो बस सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट में इतना सा Amendment आया है। Amendment बड़ी सिंपल सी बात बोलता है कि आपको क्या करना है, जो स्टेटमेंट देना था, statement shall be in prescribe form, तो प्रिस्क्राइब फॉर्म 64E, 64F, ये दो फॉर्म आए हैं। इसके साथ साथ डेट आई है, जून के अंदर में इन्वेस्टर को देना ऑफ द असेसमेंट ईयर और नवंबर के अंदर में प्रिंसिपल कमिश्नर या कमिश्नर को देना है। Amendment खत्म। Exam point of view not so important amendment. Chapter number 11, taxation of investment fund. Investment fund से रिलेटेड Amendment मैं आपको बता दूं। इन्वेस्टमेंट फंड मतलब अब तक कैटेगरी 1, कैटेगरी 2 एआईएफ हुआ करता था, जिसको सेबी ने नोटिफाई किया हो, यानी इन्वेस्टमेंट फंड की डेफिनेशन में Amendment आ गया है। इन्वेस्टमेंट फंड के डेफिनेशन में Amendment आ गया है। यहां पे सिर्फ एक छोटा सा करेक्शन है, ये मीनिंग ऑफ सर्टेन टर्म यहां होना चाहिए और इसके नीचे टेबल होना चाहिए, बट खैर अगर आप इसे कट भी कर दे तो अब कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। वैसे ये वहां होना चाहिए, ये नीचे आ गया है। अगेन वो टेबल फॉर्मेटिंग में ही शायद कुछ गड़बड़ हुई होगी, हालांकि इससे कॉन्सेप्ट पे कहीं फर्क नहीं पड़ रहा। अब इन्वेस्टमेंट फंड के डेफिनेशन में Amendment आ गया है। इन्वेस्टमेंट फंड का मतलब क्या होता था, कैटेगरी 1, कैटेगरी 2 एआईएफ, बराबर है। अब इसमें, अब इसमें वो भी फंड आएंगे, वो भी फंड आएंगे बीइंग कंपनी और LLP which is notified under the IFSC act. मतलब पहले ये सिर्फ सेबी ऑथराइज्ड होते थे, अब आईएफएससी भी ऑथराइज्ड है, तो आप इसे इन्वेस्टमेंट फंड कह दोगे।
So any fund incorporated in India in the form of trust, company और LLP और body corporate which has been granted as a certificate of license as category 1 AIF, category 2 AIF by SEBI और बाय IFSC। तो अब अगर IFSC भी क्या करता है, सर्टिफाई करता है, तो आपको इन्वेस्टमेंट फंड के क्राइटेरिया में देखा जाएगा। तो अब तक इन्वेस्टमेंट फंड का मतलब होता था कैटेगरी 1, कैटेगरी 2 AIF जो सेबी के नोटिफाइड हो। अब इसके अंदर में कैटेगरी 1, कैटेगरी 2 AIF भी आएंगे जो IFSC act द्वारा नोटिफाइड हो। गेम ओवर, Amendment ओवर। डन है बच्चा? चलिए, अगर आप देखोगे बहुत सारे हमने कंप्लीट कर दिए हैं, बहुत सारे बाकी भी हैं। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, रिटर्न ऑफ इनकम। चलते हैं Amendment के नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, रिटर्न ऑफ इनकम। अभी हमारा बड़े टॉपिक्स बाकी है, लाइक कैपिटल गेन, ट्रस्ट, जिनमें बड़े Amendment आए, टीडीएस, इनमें बड़े Amendment आए। बाकी जो छोटे और अदर अमेंडमेंट्स हैं वो हम कंप्लीट कर रहे हैं। मे बी अगर इस वीडियो के अंदर में नहीं हुआ तो जैसा कि आपको बताया है मैंने, 2 या 3 वीडियो के अंदर में आ सकता है। आज एक आ गया है, ऑलमोस्ट कल एक आ जाएगा। कल के अंदर में आपका मैक्सिमम Amendment खत्म हो जाएगा, राइट। या तो आज शाम में ही आ जाएगा या कल आपका मैक्सिमम Amendment खत्म हो जाएगा पूरा का पूरा। और चार्ट रिवीजन की हम लोग क्या कर देंगे, शुरुआत कर देंगे। चलिए साहब, उम्मीद करता हूं आपको मजा आ रहा होगा। देख, Amendment पढ़ने के साथ साथ मैं आपसे ये कहूंगा कि अगर आपको डीटी के अंदर में बहुत अच्छी प्रैक्टिस करनी है तो आप सीधा क्वेश्चनर बाय कर लीजिए और क्वेश्चनर के साथ साथ मैं जो क्वेश्चनर डिस्कशन ले रहा हूं वो ले लीजिए। मोर देन 350 क्वेश्चंस को हम डिस्कस कर रहे हैं, at the same time solve भी कर रहे हैं, तो ये आपके लिए बड़ा बेनिफिशियल हो जाएगा अगर आप क्या करते हैं मेरे साथ उसको सॉल्व कर लेते हैं। डीटी एंड इंटरनेशनल टैक्स में सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस की जरूरत है और अगर आप मेरे साथ ये प्रैक्टिस करते हैं तो ये बहुत बेनिफिशियल होगा। यस, आइए रिटर्न पे चलते हैं, पेज नंबर 51।
रिटर्न ऑफ इनकम। इस बार रिटर्न ऑफ इनकम टॉपिक के अंदर में भी बहुत सारे चेंजेस आए, बहुत सारे चेंजेस आए। सबसे पहला चेंज आया है, सबसे पहला चेंज आया मालिक ड्यू डेट के अंदर में सेक्शन 139(1 ड्यू डेट के अंदर में आपका चेंज आया है। दूसरा Amendment आया है 234F, फीस के अंदर में चेंज आया है। तीसरा Amendment आया है 139(4 एंड 139(5, belated return and revise return, इनके अंदर में भी चेंज आए हैं। मतलब 1 2 3 4, चार amendment return of income topic से तो आए ही आए हैं। यस, चलिए आइए सबसे पहले ड्यू डेट्स की बात करते हैं। सबसे पहले ड्यू डेट्स की बात करते हैं। याद करिए due date of filing return of income, due date of filing return of income को सभी लोग फटाफट याद करने की कोशिश करो। Due date of filing return क्या थी बेटा? अगर आप कंपनी असेसी है लाइबल टू टीपी रिपोर्ट तो thirty first of thirtieth of November of the assessment year. अगर आप, अगर आप टीपी रिपोर्ट के लिए लाइबल नहीं है तो thirty first October is the due date company assessee के केस में। यस, अदर असेसी अगर आप है liable to tax audit thirty first October, not liable to tax audit तो फिर आपका thirty first July of the assessment year was the due date of filing return of income. Yes और नो? अब यहां पे एक तकलीफ थी, रादर एक इशू था, जरा इशू समझिए। अब जैसे गोवा हुआ, दमन हुआ, दमन दीव हुआ, ऐसे केस में यहां के लोगों के ऊपर पोर्टुगीज सिविल कोड एप्लीकेबल है। इनके ऊपर पोर्टुगीज सिविल कोड एप्लीकेबल है। इनके ऊपर क्या एप्लीकेबल है? पोर्टुगीज सिविल कोड एप्लीकेबल है। अब पोर्टुगीज सिविल कोड के तहत, पोर्टुगीज सिविल कोड के तहत जो इनकम है, जो इनकम है वो डिवाइड होती है हस्बैंड और वाइफ के बीच में। जो इनकम है वो क्या होती है? डिवाइड होती है हस्बैंड और वाइफ के बीच में। As per Portuguese civil code income जो होती है ये डिवाइड होती है हस्बैंड और वाइफ के बीच में। अब इशू समझिए क्या है। अब इशू ये है, suppose husband is covered in tax audit but wife is not covered in tax audit, तो अब हस्बैंड का रिटर्न कब जाता था? अक्टूबर, वेर एज वाइफ का रिटर्न कब जाता था? जुलाई। अब इशू ये अराइज होता था कि as per Portuguese civil law, ऐसे लोग जो पोर्टुगीज सिविल लॉ के अंदर में कवर हो रहे हैं इनके केस में इशू आता था वाइफ का इनकम आप तब तक फाइनल नहीं कर सकते जब तक हस्बैंड का होना हो जाए और वाइस वर्सा।
सो एक जन अगर टैक्स ऑडिट में कवर्ड है और दूसरे का रिटर्न आप जुलाई में भरवा दोगे तो ये आदमी बोलेगा मैं तो रिटर्न ही नहीं भर सकता क्योंकि अब तक के मेरी इनकम ही फाइनल नहीं। मेरी इनकम तब फाइनल होगी जब हस्बैंड की इनकम फाइनल होगी, या मेरी इनकम तब फाइनल होगी जब स्पाउस की इनकम फाइनल होगी। तो पोर्टुगीज सिविल लॉ को ध्यान में रखते हुए और the people who are governed by the Portuguese civil law, इनकी रिस्पेक्ट रखते हुए ड्यू डेट्स के अंदर में एक सिंपल सा चेंज किया गया। सिंपल सा चेंज ये किया गया कि if you are covered in Portuguese civil law and suppose your dates are 31st October और you are partner in a firm which are liable to file the return on 31st October, then ऐसे पार्टनर की स्पाउस अगर वो पोर्टुगीज सिविल कोड के अंदर कवर हो रही होगी तो वो भी फिर अक्टूबर में रिटर्न भरेगी हस्बैंड के साथ rather than July. So if you are covered in Portuguese civil code, आपका स्पाउस भी रिटर्न तब भरेगा जब आपका ड्यू डेट होगा। गेम ओवर। अगर आप पोर्टुगीज सिविल कोड के अंदर में कवर हो रहे हो तो स्पाउस का रिटर्न भी उस ड्यू डेट पे जाएगा जिसपे हस्बैंड का जा रहा है या स्पाउस का जा रहा है। खत्म काम। इतना ही Amendment आया है। यस, चेक कीजिएगा। Due date, due date, assessee is a company or a person who is liable to be audited or a partner of firm whose accounts are required to be audited or a spouse of such partner, 31st October of the assessment year. If you are as an assessee, including the partner of the firm or spouse of such partner governed by section 5A, section 5A of the income tax, Portuguese Civil Code का रेफरेंस देता है। 30th November if you are liable to TP report, section 92E TP report की बात करता है। तो अगर आप टीपी रिपोर्ट में आते हो या वो पार्टनर जो टीपी रिपोर्ट के लिए लायबल है उसके स्पाउस हो जो 5A में कवर्ड है, 30th November of the assessment year, बाकी सारे केसेस में 31st July of the assessment year. Apportionment of income as per section 5A, salary छोड़ के बाकी सब इनकम अपोर्शन होती है। डायरेक्टली इधर पढ़िए, the income of husband and wife under any head shall not be assessed as that of such community of property, whether treated as AOP or BOI, but such income of husband and wife under each head of income other than salary shall be apportioned equally between husband and wife, and the income so apportioned shall be included separately in the total income of husband and wife respectively, and remaining provision of the act apply. अब सेक्शन 5A के हिसाब से अदर देन सैलरी सारी इनकम क्या की जाती है, अपोर्शन की जाती है। तो जब तक के हस्बैंड की नहीं निकल सकती वाइफ की इनकम नहीं निकलेगी, जब तक के वाइफ की नहीं निकलती हस्बैंड की इनकम नहीं निकलेगी। ऐसे केसेस में जब हस्बैंड का ड्यू डेट रहेगा वही स्पाउस का ड्यू डेट रहेगा, खत्म काम। तो section 5A of the income tax का Amendment ड्यू डेट्स के साथ लाया गया है। मुझे नहीं लगता एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ज्यादा रेलेवेंट Amendment है, मुझे पर्सनली नहीं लगता कि फाइनल लेवल पे ये बहुत ज्यादा रेलेवेंट Amendment है। Next amendment, next amendment is with respect to 234F. Everybody come to page number 56, we need to write it. Section 234F, fees. अगर आपको याद हो, लेट फाइलिंग और नॉन फाइलिंग ऑफ रिटर्न के लिए आपको एक फीस लगती थी। ओल्ड प्रोविजन था, ओल्ड प्रोविजन था कि अगर after the due date, after the due date if ROI is submitted up to December, 5000 is the fees. Beyond December, 10,000 is the fees. And if income does not exceed 5 lakh, 1000 is the fees. So 234F का ओल्ड प्रोविजन कहता था अगर रिटर्न आपने फाइल किया after the due date, due date being July, October और नवंबर, इनके बाद आपने रिटर्न फाइल किया लेकिन दिसंबर तक के फाइल किया तो आपका फीस लगता था फाइव थाउजेंड रुपीज। दिसंबर के बाद, थर्टी फर्स्ट दिसंबर के बाद आपने यू नो रिटर्न भरा, टेन थाउजेंड वाज द फीस। और अगर आपकी इनकम पांच लाख रुपए से ऊपर नहीं जा रही, one thousand was the fees. अब इसमें Amendment आया, फाइनेंस एक्ट 2021 ने क्या किया, फाइनेंस एक्ट 2021 ने कह दिया if ROI is submitted after the due date Fees is equal to 5000। जो 10,000 वाला क्राइटेरिया था वो गायब। वो क्यों गायब हुआ? 139 4 और 5 में समझाता हूं। वो क्यों गायब हुआ? 139 4 और 5 में समझाता हूं। बट ये 10,000 वाला फीस का क्राइटेरिया ही कट कर दिया, हालांकि ये कॉमन रखा। If income does not exceed 5 lakh the fees would be restricted to 1000। तो Amendment क्या हुआ? जहां पहले अगर रिटर्न आप जनवरी में सबमिट करते थे फीस 10,000 आता था, अब आपका मैक्सिमम फीस 5000 पे रिस्ट्रिक्ट हो गया। अब आप कहोगे सर ये तो रिलीफ हुआ है, कोई रिलीफ नहीं हुआ, बस 2 सेकंड दीजिए समझ में आ जाएगा। राइट डाउन हो गया बेटा। चलो जी आगे बढ़ते हैं। सो 234F फीस के अंदर में Amendment आया है। I mark this concept as important, ये इंपॉर्टेंट है, मुझे लगता है इसके ऊपर क्वेश्चन बनेगा। डन बच्चा। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, थर्ड Amendment पे, बीलेटेड रिटर्न। याद होगा तो बीलेटेड रिटर्न और रिवाइज रिटर्न का टाइम लिमिट सेम हुआ करता था। बीलेटेड रिटर्न और रिवाइज रिटर्न का टाइम लिमिट क्या हुआ करता था? सेम हुआ करता था। अब बीलेटेड रिटर्न का टाइम लिमिट क्या हुआ करता था? बीलेटेड रिटर्न का टाइम लिमिट क्या हुआ करता था? Old provision, new provision. Old provision कहता था by the end of assessment year और before completion of assessment, whichever is earlier. By the end of assessment year मतलब डेट आती थी 31st March. By the end of assessment year मतलब डेट आती थी 31st मार्च और before completion of assessment whichever is earlier. Finance act 2021 ने बीलेटेड रिटर्न सबमिट करने के टाइम लिमिट को रिड्यूस कर दिया। फाइनेंस एक्ट 2021 ने बीलेटेड रिटर्न के टाइम सबमिट करने का टाइम लिमिट को रिड्यूस कर दिया। और अब नया प्रोविजन कहता है 3 months before the end of relevant assessment year और before completion of assessment, before completion of assessment, whichever is earlier. अब फर्क क्या पड़ गया? अब फर्क ये पड़ गया, यहां की लास्ट डेट बनती थी थर्टी फर्स्ट मार्च, अब आप देखिए last date of filing the return बन जाएगी thirty first December, three months prior to the end of assessment year. Assessment year खत्म होने से तीन महीने पहले, मतलब तब मार्च, फरवरी, जनवरी, ये तीनों हटा दो, तीन महीने पहले the last date of filing belated return is thirty first December. यानी अगर आपका प्रीवियस ईयर 21-22 है, आपका रिटर्न फाइलिंग डेट हुआ थर्टी फर्स्ट जुलाई 2022 और, और फॉर दैट मैटर अक्टूबर 22 और फॉर दैट मैटर थर्टीथ नवंबर 22। यस, ये तीन आपकी ड्यू डेट बन सकती है डिपेंडिंग अपॉन आप टैक्स ऑडिट के अंदर में है या नहीं, ट्रांसफर प्राइसिंग रिपोर्टिंग है या नहीं। 139.4 की अब नई ड्यू डेट बन गई थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2022, जो पहले हुआ करती थी मार्च। अब देखिए अगर आपका रिटर्न फाइलिंग नवंबर में है तो आपके पास तो सिर्फ टेक्निकली एक ही महीना बचा सिर्फ रिटर्न रिवाइज करने के लिए। Three months prior to the end of assessment year और before completion of assessment whichever is earlier. समझ में आई बात? लिखना है तो प्लीज एग्जांपल लिखिए। डन है बच्चा? Check. A person who has not, page number 55, a person who has not furnished the return within the time allowed to him under 139(1) may at any time 3 months prior to the end of assessment year or before completion of assessment, whichever is earlier. Thus, belated return can own, can be filed only in case a person who has not furnished the return within the time allowed. Also, belated return cannot be furnished after the end of relevant assessment year. अब तो खैर ये लाइन कोई मतलब की नहीं रही, ये लाइन कट हो गई। क्यों? क्योंकि last date of filing the return क्या बन गया, 3 months prior to the end of relevant assessment year, मतलब थर्टी फर्स्ट दिसंबर।
Consequences of belated return, certain losses cannot be carried forward. PGBP, capital gain, loss from owning and maintaining horse races, ये आप कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते क्योंकि उनके लिए रिटर्न टाइम पे भरना जरूरी है। आपको फीस लग जाएगी फाइव थाउजेंड रुपीज की। हालांकि इनकम अगर एक हजार रुपए के ऊपर, सॉरी इनकम अगर पांच लाख रुपए के ऊपर नहीं है तो maximum fees would be one thousand rupees. Chapter six के डिडक्शन नहीं मिलते। सर अब मैं आपको बताता हूं what is the connection of 234F with 139(4। जब लास्ट डेट ही थर्टी फर्स्ट दिसंबर बन गई, normal return plus belated return की भी, यानी थर्टी फर्स्ट दिसंबर के बाद तो आप रिटर्न ही सबमिट नहीं कर सकते। जब थर्टी फर्स्ट दिसंबर के बाद आप रिटर्न ही सबमिट नहीं कर सकते, जब थर्टी फर्स्ट दिसंबर के बाद आप रिटर्न ही सबमिट नहीं कर सकते, तो ये टेन थाउजेंड का अब लॉजिक ही क्या बचा? क्योंकि ये टेन थाउजेंड की फीस तो तब एप्लीकेबल थी जब आप रिटर्न भर सकते थे आफ्टर थर्टी फर्स्ट दिसंबर। ये फीस तो तब लॉजिकल थी जब आप रिटर्न भर सकते थे आफ्टर थर्टी फर्स्ट दिसंबर। अब तो वो लॉजिक ही खत्म हो गया। जब लॉजिक ही खत्म हो गया तो दस हजार का वैल्यू ही गायब हो गया। समझ में आया इसका रिलेशन उसके साथ? लॉजिक के देख भाई, अपना फंडा बड़ा क्लियर है, पढ़ो तो हद कर दो वरना प्रोग्राम रद्द कर दो। एकदम सिंपल भाषा में आप समझ के देखो। अब दस हजार का तो लॉजिक ही नहीं बचा क्योंकि last date of submitting the return तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर बन गई। जब लास्ट डेट ऑफ रिटर्न ही थर्टी फर्स्ट दिसंबर बन गई तो मैटर ही खत्म हो गया। वन थर्टी नाइन फाइव सेम Amendment जो वन थर्टी नाइन फोर में हुआ। रिवाइज रिटर्न का टाइम लिमिट भी अब three months prior to the date हो गया। सेम सेम वन थर्टी नाइन फोर and one thirty nine five same ही चलता है। तो यहां पे भी वही हुआ, फोर्थ Amendment सेम है। At any time three months prior to the end of relevant assessment year और before completion of assessment whichever is earlier. Yes, एक रिटर्न कितने भी बार रिवाइज हो सकता है in the given number of time. तो यहां पे भी अब रिवाइज रिटर्न और बिलेटेड रिटर्न टाइम तो सेम ही है, दोनों में जगह सिमिलर Amendment हुआ है, गेम ओवर। देखिए साहब, we done with this, we done with this, we done with this, we done with this. आइए आगे बढ़ते हैं। 234A इसे कट कर दीजिए, ये गलती से आ गया, there is no amendment in this section.
ये यहां गलती से आया है। 139 1C में Amendment हुआ है, फिफ्थ Amendment, हालांकि ये नॉट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में। 139 4 और 139 5 इंपॉर्टेंट कैटेगरी में, 139 4 और 139 5 इंपॉर्टेंट कैटेगरी में, हालांकि ये इंपॉर्टेंट कैटेगरी में नहीं है। 139 1C। अगर आपको याद हो सेक्शन 139 1C गवर्नमेंट का एक पावर है टू एग्जम्प्ट सर्टेन क्लास और classes of people from filing return of income. So government has power certain class और क्लासेस ऑफ पीपल को रिटर्न फाइलिंग से क्या कर सकती है, एग्जम्प्ट कर सकती है। सर्टेन क्लास और क्लासेस ऑफ पीपल को रिटर्न फाइलिंग से क्या कर सकती है, एग्जम्प्ट कर सकती है। बस ये उसी से रिलेटेड Amendment है, ध्यान से सुनिएगा। स्पेसिफाइड क्लास और classes of person to be exempted from filing return. Every person who falls within the ambit of the condition mentioned in 139 has to furnish the return of income on or before the due date under 139(1). For reducing the compliance, central government has empowered to notify the class or classes of person who will be exempt from filing of return subject to satisfying the prescribed condition. Accordingly, central government has wide notification number 55 2019 exempted non-resident and foreign company having income under the head of income tax from investment fund set up in IFSC. अगर नॉन रेसिडेंट और फॉरेन कंपनी को इनकम आ रही है from investment in IFSC, from investment in IFSC, exemption from filing income, exemption from filing return of income would be available to such notified person if any income tax due thereon for the said class of person has been deducted. Non resident और फॉरेन कंपनी को अगर इनकम आ रही है from investment in IFSC and TDS is deducted under 194 LBB, अगर उनका टीडीएस ऑलरेडी डिडक्ट हुआ है and there is no income which are chargeable to tax other than the above income. Further, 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 इनके ऊपर कोई डिपार्टमेंट एक्शन चालू नहीं होना चाहिए। सो एग्जम्पशन किसको है? Non resident and foreign company having investment income from IFSC where TDS is already deducted. इतना नहीं पढ़ना है तो चार लाइन लिख लो सीधे सीधे। No other income from India and no cases are pending on such assessee. अगर ये तीन कंडीशन सेटिस्फाई होती है, अगर ये तीन कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो non resident and foreign company are not liable to file ROI. बड़े बच्चा, दैट्स इट। यहाँ पे इन्वेस्टमेंट फंड का मीनिंग लिखा है, ये आपके लिए आप डायरेक्ट सेल्फ भी कर सकते हो, आप डायरेक्ट सेल्फ भी कर सकते हो। इनफैक्ट अगर ये नहीं भी पढ़ा तो भी चलेगा। इन्वेस्टमेंट फंड का मीनिंग क्या है ये आपने नहीं भी पढ़ा तो भी चलेगा। इनफैक्ट इन्वेस्टमेंट फंड का मीनिंग जो हमने अभी ऊपर पढ़ के आया वही है, कैटेगरी 1, कैटेगरी 2 AIF जो सेबी ने नोटिफाई किया हो, सर्टिफाई किया हो, या फिर IFSC एक्ट के तहत सर्टिफाई हुआ हो, तो ये वही मीनिंग है, same meaning as investment fund. तो यहां पे कितने Amendment हुए हैं एक बार चेक कर लीजिए। ROI में पहला ड्यू डेट से रिलेटेड Amendment हुआ है, पहला ड्यू डेट से रिलेटेड Amendment हुआ है। दूसरा Amendment आपका हुआ है you know 139(4), 139(5), 234F, 139(4C, यहां पे आपके Amendment हुए हैं। डन है बच्चा? तो आपका एक और टॉपिक खत्म होता है, रिटर्न ऑफ इनकम। यस, तो अभी का Amendment लेक्चर मैं यहीं ले रहा हूं, मैं यहां पे एक ब्रेक दे रहा हूं और ब्रेक के बाद मैं आपसे मिलूंगा सीधा अगले सेशन के अंदर में, अगले वीडियो के अंदर में। तब तक के सारे बच्चों से ये रिक्वेस्ट है, आज का जो Amendment है ये एक बार देख लीजिए प्लीज। इसके जो क्वेश्चंस मैंने आपको लिखा है ये इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए। अगर आप देखो हमारा क्या क्या बचा है, हमारा बचा है salaries, capital gain, set off, Trust, TDS, assessment procedure, dispute resolution. DT में ये पार्ट बचा है। इंटरनेशनल टैक्स और अदर मिला करके penalties, NR taxation and taxation of e commerce वाला पार्ट बचा हुआ है। सो ये मिलूंगा मैं अगले वीडियो के अंदर में, तब तक के आप अपना पूरा ख्याल रखें। क्वेश्चन एंड डिस्कशन देख ले, फ्री रिसोर्सेज के अंदर में चार्ट्स भी अवेलेबल है, तो प्लीज चार्ट्स निकाल के रख दे, क्योंकि चार्ट रिवीजन के टाइम पे वो आपको काम आएगा। और हाँ, अगर आपको चार्ट का फिजिकल कॉपी चाहिए या क्वेश्चनर का फिजिकल कॉपी चाहिए, we learn classes dot com के ऊपर ये दोनों भी अवेलेबल है, आप वहां से जाके ले सकते हैं। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के आप अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care.